गाइस, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और इस वीडियो में हम February 4th वीक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs एक साथ कवर करने वाले हैं। अगर आप इन क्वेश्चंस को पीडीएफ फॉर्मेट में चाहते हैं जिसमें कि पूरी एक्सप्लेनेशन दी गई हो, तो उस पीडीएफ का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। राष्ट्र प्रथम 82 वर्षों की स्वर्णिम गाथा पुस्तक का विमोचन किसने किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, अमित शाह। तो न्यू दिल्ली में इस पुस्तक का विमोचन किया गया। इस पुस्तक में सीआरपीएफ यानी सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स, इसके स्वर्णिम इतिहास के बारे में बताया गया है, उनकी journey, challenges, successes and sacrifices. आपको बता दें कि सीआरपीएफ का गठन सन उन्नीस सौ उनतालीस में हुआ था। वर्तमान में इसके डायरेक्टर जनरल एपी माहेश्वरी जी हैं। अमित शाह आप जानते हैं कि यूनियन होम मिनिस्टर हैं, जबकि जी किशन रेड्डी ये minister of state for home affairs हैं, यानी गृह मंत्रालय में राज्य मंत्री हैं। और गृह सचिव कौन है, होम सेक्रेटरी कौन है, ये है अजय भल्ला। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि सीआरपीएफ का जो मोटो है ये है सेवा और निष्ठा। उस भारतीय टेनिस खिलाड़ी का नाम बताइए जिसने हाल ही में अपनी रूसी पार्टनर या साथी कामिला राखोवा के साथ फिलिप आइलैंड ट्रॉफी जीतकर अपने पहले डब्ल्यूटीए खिताब को हासिल किया। डब्ल्यूटीए का मतलब होता है विमेंस टेनिस एसोसिएशन। तो इसमें करेक्ट आंसर रहेगा आपका ऑप्शन बी, अंकिता रैना। अंकिता रैना वैसे गुजरात से हैं और इन्होंने अपनी रशियन पार्टनर कामिला राखीमोवा के साथ मिलकर W T A two fifty doubles title जीता है। साथ ही आपको बता दें कि अब ये टॉप 100 रैंकिंग में आ जाएंगी और टॉप 100 में आने वाली सानिया मिर्जा के बाद ये दूसरी इंडियन विमेन प्लेयर बन जाएंगी। किस मंत्रालय ने स्थानीय के लिए मुखर, जिसे इंग्लिश में बोलते हैं वोकल फॉर लोकल, इस थीम पर, इस विषय पर हुनर हाट का आयोजन किया? तो ये आयोजन किया गया है मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स के द्वारा। तो ये करंट अफेयर इसलिए लिया गया है क्योंकि हाल ही में राजनाथ सिंह ने हुनर हाट का 26वां एडिशन इनोग्रेट किया है। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इसका थीम रहा है वोकल फॉर लोकल। थीम आपके एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। तो इसमें 600 से ज़्यादा आर्टिशंस और क्राफ्ट्समैन ने जो है इन अपने प्रोडक्ट्स, अपनी कला को शोकेस किया। और माइनॉरिटी अफेयर्स मिनिस्टर हैं मुख्तार अब्बास नकवी और minister of state for minority affairs हैं किरण रिजिजू। किसने डेनियल मेदवेदेव को हराकर अपना 9वां ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब जीता? तो ये जीता है नोवाक जोकोविच ने। तो इन्होंने वैसे तो हैट्रिक लगाई है, 2019 में भी जीता, 20 में भी जीता और 21 में भी जीता। इससे पहले आ-, 2008 में भी जीता और उसके बाद भी ये जीतते आए हैं। तो इनका ये 9वां ऑस्ट्रेलियन ओपन खिताब है।
और ये सर्बिया से हैं और इन्होंने हराया है डेनिल मेदवेदेव को, ये रशिया से हैं। और ओवरऑल इन्होंने अपना अट्ठारहवां ग्रैंड स्लैम टाइटल जीता है, ये भी आपको याद रखना चाहिए। साथ ही फ्रेंड्स आपको ये भी बता दें, राजीव राम ये एक अमेरिकन प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर हैं। तो अगर आपके एग्जाम में कभी पूछा जाए तो आप इनको इंडियन मत करना, ये अमेरिकन प्रोफेशनल टेनिस प्लेयर हैं। ये मैंने एक एक्स्ट्रा फैक्ट आपको बता दिया है, तो आप इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा। अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा भाषा दिवस यानी इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे ये किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 21 फरवरी को। तो 1999 से यूनेस्को जो है इसको मनाता आ रहा है, यानी उस उन्नीस सौ निन्यानवे में डिक्लेयर किया था कि 21 फरवरी को इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे मनाया जाएगा। इसका थीम इंपॉर्टेंट रहेगा fostering multilingualism for inclusion in education and society. ग्यारहवें भारत यूरोपीय संघ माइक्रो इकोनॉमिक संवाद में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किसने किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए तरुण बजाज। तरुण बजाज कौन है? ये डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स में सेक्रेटरी हैं। कितनी महिला वैज्ञानिकों को विज्ञान और इंजीनियरिंग अनुसंधान बोर्ड यानी science and engineering research board इन्होंने महिला उत्कृष्टता पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया? तो ये किया गया है चार महिला वैज्ञानिकों को, और इनको 15 लाख जो है की धनराशि भी दी जाएगी ताकि ये अपनी जो रिसर्च है उसको अगले आगे तीन साल तक उसको परसू कर सकें। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कौन-कौन है ये चार महिलाएं, शोभना कपूर, अंतारा बनर्जी, सोनू गांधी एंड रितु गुप्ता। निम्नलिखित में से किसने के के एफ आई 2021 kho kho super league championship trophy जीती? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी पहाड़ी बिल्लास। तो के के एफ आई यानी kho kho federation of India, इन्होंने एक kho kho super league championship trophy आयोजित कराई है और उसमें पहाड़ी बिल्लाज ने पैंथर्स को हराकर ये चैंपियनशिप जीत ली है। मानवाधिकार परिषद यानी ह्यूमन राइट्स काउंसिल की सलाहकार समिति के अध्यक्ष में अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं अजय मल्होत्रा, अजय मल्होत्रा। और जो अजय मल्होत्रा है ये इससे पहले रशियन फेडरेशन में भी भारत के एम्बेसडर के रूप में कार्य कर चुके हैं। संस्कृति और पर्यटन मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने किस शहर में तीन दिवसीय Atulya Bharat mega home stay development and training workshop का उद्घाटन किया? तो ये इन्होंने किया है दार्जिलिंग में। और दार्जिलिंग कहाँ है? ये वेस्ट बंगाल में है। निम्नलिखित में से किसने गो इलेक्ट्रिक अभियान शुरू किया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी नितिन गडकरी जी ने।
तो इसमें वही मकसद रहा है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल्स जो हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा यूज किया जाए और जो इलेक्ट्रिक कुकिंग अप्लायंसेज हैं उनको भी यूज किया जाए। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो नितिन गडकरी हैं इनके पास दो मंत्रालय हैं, एक तो road transport and highways ministry, दूसरा एमएसएमई मिनिस्ट्री। और इन्होंने हाल ही में इंडिया का फर्स्ट सीएनजी ट्रैक्टर भी लॉन्च किया है। साथ ही इन्होंने इंडिया का पहला eco friendly non toxic cow dung paint इसको भी लॉन्च किया है। इसका नाम है खादी प्राकृतिक पेंट, तो इसको भी इन्होंने लॉन्च किया है। ये पॉइंट्स भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा। भारत में पाँच वर्षों में तेल और गैस अवसंरचना यानी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने में कितनी राशि खर्च की जाएगी? तो ये की जाएगी सात दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपीस। तो ये हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने जो है इसकी घोषणा की है। तो ये जो है तमिलनाडु में इन्होंने कुछ प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है, उसी दौरान इन्होंने ये इन्फॉर्मेशन दी है। तो इन्होंने क्या-क्या उद्घाटन किया है? इन्होंने कावेरी बेसिन रिफाइनरी जो कि नागापट्टिनम तमिलनाडु में है, इसका जो है उद्घाटन किया है, इसकी फाउंडेशन रखी है। साथ ही इन्होंने Ramanathapuram Thoothukudi natural gas pipeline और गैसोलीन डीसल्फराइजेशन यूनिट जो कि Chennai petroleum corporation limited Manali में है, तो इसको भी इन्होंने लॉन्च किया है। फ्रेंड जो ये मनाली लिखा है ये तमिलनाडु में है, तो एक यहाँ का ये इंडस्ट्रियल रीजन आप मान सकते हैं, तमिलनाडु में है ये। तो ये हिमाचल प्रदेश वाला मनाली नहीं है, चेन्नई पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड जो कि मनाली तमिलनाडु में लोकेटेड है, यहाँ पर इन्होंने गैसोलीन डीसल्फराइजेशन यूनिट का उद्घाटन किया है। हाल ही में किस देश ने मानव में एवियन फ्लू के H five N eight strain के सं-, संचरण के पहले मामले का पता लगाया है? इंग्लिश में देख लेते हैं इस क्वेश्चन को। Which country has recently detected the first case of transmission of the H five N eight strain of avian flu to humans? तो यानी मानव में किस मानव में इस एवियन फ्लू के इस स्ट्रेन का पता किस कंट्री ने जो है डब्ल्यू एच ओ को दिया है कि हमारे यहाँ पाया गया है? तो ये दिया है रशिया ने। Russia says detected first case of H five N eight avian flu in humans. तो फ्रेंड्स ये एक स्ट्रेन है एवियन फ्लू का। और आपको ये भी बता दें कि जो एच फाइव एन एट है ये इन्फ्लुएंजा ए वायरस का एक सब टाइप है और इसमें जो होता है ये बर्ड्स मैमल्स में फ्लू लाइक सिम्टम्स बन जाते हैं। और जो ज़्यादातर जाने वाला स्ट्रेन है इसका नाम होता है एच वन एन वन, ये आपने सुना भी होगा। भारत और किस देश ने वीजा सुविधा और चमड़ा प्रौद्योगिकी से संबंधित दो समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं यूथोपिया के साथ। और यूथोपिया के बारे में अगर जानकारी लें तो इसकी कैपिटल है अदीस अबाबा, करेंसी है यूथोपियन बिर, प्रेसिडेंट है साले वर्क जेवदे, प्राइम मिनिस्टर है अबी अहमद।
हेलिना सेना संस्करण, ध्रुवास्त्र वायुसेना संस्करण मिसाइल सिस्टम जो हाल ही में खबरों में थे, किसके द्वारा विकसित किए गए हैं? तो ये किए गए हैं डीआरडीओ के द्वारा विकसित, यानी differ defence research and development organisation के द्वारा। तो फ्रेंड्स हाल ही में जो है इनका एक जॉइंट यूजर ट्रायल किया गया है, कहाँ पर? पोखरन डेजर्ट इन राजस्थान में। आपको बता दें कि जो हेलिना एंड ध्रुवास्त्र हैं ये third generation anti tank guided missiles हैं, जो कि डायरेक्ट हिट मोड और टॉप अटैक मोड इन दोनों में ऑपरेट कर सकते हैं। डीआरडीओ की बात करें तो उन्नीस सौ अट्ठावन में इसकी स्थापना की गई थी। जी एस सतीश रेड्डी इसके चेयरमैन हैं। भारतीय नौसेना का जहाज प्रलय किस देश में नवडेक्स 2021 और आईडेक्स 2021 में भाग लेने पहुंचा? तो ये पहुंचा है अबू धाबी। अबू धाबी जो है ये संयुक्त अरब अमीरात की कैपिटल है, यूएई की कैपिटल है, तो यहाँ पर ये पहुंचे हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो यूएई है इसी कैपिटल अबू धाबी है, मैंने आपको बता दिया। इसी करेंसी है यूनाइटेड अरब एमिरेट्स दिरहम। प्रेसिडेंट है खलीफा बिन जायद अल नहयन और यहाँ के vice president and prime minister हैं शेख मोहम्मद बिन राशिद अल मकतूम। विश्व बैंक की एक <clears throat> रिपोर्ट के अनुसार सड़क दुर्घटनाओं में दुनिया भर में होने वाली मौतों में भारत का हिस्सा कितने प्रतिशत है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए ग्यारह प्रतिशत। तो भारत में दुनिया के एक फीसदी वाहन हैं, पर सड़कों पर वाहन दुर्घटनाओं के चलते विश्व भर में होने वाली मौतों में ग्यारह प्रतिशत मौत भारत में होती हैं, ऐसा कहा गया है वर्ल्ड बैंक की एक रिपोर्ट में, जिसका टाइटल रहा है traffic crash injuries and disabilities the burden on India society. तो ये रिपोर्ट आप याद रखिएगा, डायरेक्ट इस तरह से पूछा जा सकता है कि traffic crash injuries and disabilities the burden on India society ये किसके द्वारा लॉन्च की गई है रिपोर्ट, तो आंसर रहेगा वर्ल्ड बैंक। टोक्यो 2020 ओलंपिक आयोजन समिति के नए प्रमुख कौन हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी शेइको हाशिमोटो। तो टोक्यो ओलंपिक्स 2020 में होने थे, इसलिए कमेटी तो वही रहेगी, 2020 कमेटी ही रहेगी। तो उनके जो नए हेड बने हैं ये हैं शेको हाशिमोटो। इनसे पहले जो इस कमेटी के हेड थे योशिरो मोरी, इन्होंने एक सेक्सिस्ट कमेंट किया था कि महिलाएं ज़्यादा बोलती हैं, इसी कारण इन्हें क्रिटिसाइज़ किया गया और इन्होंने इस्तीफा दे दिया। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो टोक्यो ओलंपिक्स हैं ये 2021 में अब 23 जुलाई से 8 अगस्त के बीच में खेले जाएंगे और 2024 के जो समर ओलंपिक्स होंगे ये पेरिस में खेले जाएंगे, फ्रांस में। 2028 के यूनाइटेड स्टेट्स के लॉस एंजल्स में खेले जाएंगे। और जो ये समर ओलंपिक्स हैं इनका जो ओलंपिक मास्कोट है ये है मिराई तोवा, तो इसको आप नोट डाउन कर लीजिएगा ये नाम।
साथ ही फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपके दो मिनट लेना चाहूँगा। तो 22 फरवरी के Current Affairs वीडियो पर ये कमेंट आया है हिमांशु शेखावत जी का। तो इसमें ये कह रहे हैं कि hello sir, I was busy with IB exam, now I am back. Sir, though current affairs part was tough in exam, but your explanation and revision method proved very effective in exam. I could easily recall the schemes and facts. Thank you sir, I did good in current affairs section because of you. आपको बता दें फ्रेंड्स कि हिमांशु डेली असाइनमेंट क्वेश्चंस में पार्टिसिपेट करते हैं। कुछ तीन या चार एस्पिरेंट्स और हैं, जैसे हृदय रंजन जी, एकांता जी, आनंद जी, आशीष बलकार जी। तो और भी कई एस्पिरेंट्स हैं जो डेली पूरी वीडियो देखते हैं और असाइनमेंट क्वेश्चंस के आंसर करते हैं। तो हम Current Affairs के फील्ड में अभी नए हैं, केवल छः महीने ही हुए हैं हमें Current Affairs वीडियो शुरू किए हुए। तो अगर इस तरह के कमेंट हमें मिलते हैं तो नेक्स्ट डे और अच्छा करने का हमारा जो है वो मन करता है और हम अच्छा प्रयास भी करते हैं। तो आप Current Affairs कहीं और से भी पढ़ सकते हैं, पर साथ में हमारे Current Affairs भी पढ़ा कीजिए। काफ़ी सारी नई बातें आपको डेली जानने के लिए मिलती हैं। केवल पंद्रह से सोलह मिनट की एक वीडियो होती है, तो आप इसके लिए तो समय आप निकाल ही सकते हैं। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं। गिरीश गौतम को सर्वसम्मति से किस राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष चुना गया? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश। और इनसे पहले अभी तक प्रोटेम स्पीकर की भूमिका कौन निभा रहे थे? रामेश्वर शर्मा जी। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि यहाँ की जो राज्यपाल हैं ये आनंदीबेन पटेल है, जो कि उत्तर प्रदेश की भी राज्यपाल हैं, और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और कैपिटल है भोपाल। मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो जो चंबल के डाकू हैं इनकी स्टोरीज़ को शोकेस की कर, करने के लिए यहाँ पर एक म्यूजियम भी बनेगा। साथ ही जो यहाँ पर जो ब्रेव हार्ट कोप्स रहे हैं, पुलिस रहे हैं, उनको भी यहाँ पर उनकी कहानियाँ भी यहाँ पर बताई जाएंगी। साथ ही मध्य प्रदेश ने चिकित्सा शिक्षा छात्र बीमा योजना ये शुरू की है और ऐसी बीमा योजना शुरू करने वाला है देश का पहला राज्य बन गया है। साथ ही मध्य प्रदेश में हाल ही में मांडू फेस्टिवल भी जो है कंक्लूड हुआ है। और डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह ने जलाभिषेकम कैंपेन के तहत यहाँ पर सत्तावन हज़ार वाटर स्ट्रक्चर्स को इनोग्रेट किया है। किस राज्य मंत्रिमंडल ने राज्य भर के सभी गांवों में मिशन लाल लकीर के कार्यान्वयन को मंजूरी दी है, यानी इसके इम्प्लीमेंटेशन को अप्रूव किया है? तो ये किया है पंजाब सरकार ने। फ्रेंड्स, लाल लकीर के अंतर्गत वे वे लैंड आती है जो कि नॉन एग्रीकल्चर पर्पस के लिए यूज़ की जाती हैं। ये उस गांव की आबादी का ही हिस्सा होती हैं, लेकिन नॉन एग्रीकल्चर पर्पस के लिए इनको यूज़ किया जाता है। तो ये जो है स्टेट गवर्नमेंट के साथ या फिर उनके आंकड़ों के साथ वहाँ पर रजिस्टर्ड नहीं होती हैं, इसलिए इनको मोनेटाइज भी नहीं किया जा सकता। तो अब क्या किया है पंजाब सरकार ने, इनको जो है रजिस्टर्ड करने के लिए पूरा का पूरी एक योजना बनाई है और ये सभी काम जो है अब स्वामित्व स्कीम के कोऑपरेशन के साथ होगा। तो स्वामित्व स्कीम जो है ये rural development and panchayat department इसको हैंडल करता है। तो अब चीफ मिनिस्टर ने जो है इस स्कीम को रेवेन्यू एंड रिहेबिलिटेशन डिपार्टमेंट के अंतर्गत इसको ला दिया है। तो इससे अब जो है प्रॉपर्टीज़ रजिस्टर्ड हो जाएंगी और जो बैंक में जो भी फ़ायदे मिलते हैं रजिस्टर्ड प्रॉपर्टीज़ की वजह से वो अब इन विलेजर्स को मिल सकेंगे। पंजाब के सीएम है कैप्टन अमरिंदर सिंह, गवर्नर है वीपी बदनौर और कैपिटल है चंडीगढ़। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि पंजाब सरकार ने जो जनवरी का महीना है इसको गर्ल चाइल्ड को डेडिकेट किया है और धिया दी लोहड़ी स्कीम भी इन्होंने लॉन्च की थी। साथ ही पंजाब सीएम ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन इसको भी लॉन्च किया है हाल ही में। और पंजाब सीएम ने हाल ही में डीजी नेस्ट इस मोबाइल ऐप को भी लॉन्च किया था। साथ ही पंजाब सीएम ने PR insight mobile app and web portal को भी लॉन्च किया था। भारत और किस देश के बीच 50 मिलियन डॉलर मूल्य के रक्षा समझौतों पर हस्ताक्षर किए गए? तो ये किए गए हैं भारत और मालदीव्स के बीच। मालदीव की अगर बात करें तो यहाँ के प्रेसिडेंट हैं इब्राहिम मोहम्मद सोली, कैपिटल है माले और करेंसी है मालदीवियन रुफिया। और हाल ही में एक्सिम बैंक ने भी मालदीव को जो है प्रोजेक्ट्स के लिए 400 मिलियन यूएस डॉलर प्रोवाइड कराए हैं। किस राज्य ने अश्विन पोर्टल और वंडर ऐप टेलीमेडिसिन और आपात स्थितियों के लिए लॉन्च किया है? यानी किस राज्य ने अश्विनी पोर्टल और वंडर ऐप को टेलीमेडिसिन एंड इमरजेंसीज की जो सर्विसेज होती हैं उसके लिए लॉन्च किया है? तो ये किया है बिहार राज्य ने। तो फ्रेंड्स जो ये अश्विन पोर्टल है तो ये एक ई संजीवनी टेलीमेडिसिन फैसिलिटी के लिए लॉन्च किया गया है। और जो वंडर ऐप है इसके तहत जो भी एम्बुलेंसेज हैं, इमरजेंसी इमरजेंसी के टाइम पर एम्बुलेंस आपको बुलानी हो तो आप उसको लोकेट कर सकते हो। और साथ ही आपको ये बता दें कि ये जो है सात निश्चय टू जो बिहार का ये एक कार्यक्रम है, फ्लैगशिप प्रोग्राम है, इसके तहत ये लॉन्च की गई है। अच्छा, सात निश्चय के अंदर क्या क्या आते हैं? एक तो आता है, ये आप याद रखना, बिहार का जो भी एग्ज़ाम देने वाले हैं एस्पिरेंट्स उनके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बाकी तो ऐसा नहीं पूछा जाएगा कि सात निश्चय कौन से हैं, ये सभी आप पढ़ लेना, सात निश्चय यहाँ पर बताए गए हैं। साथ ही बिहार ने जो है यूनाइटेड नेशंस इन्वायरमेंट प्रोग्राम के साथ भी एक क्लाइमेट से रिलेटेड एक पैक्ट को साइन किया है। और कबरताल ये फ्रेंड्स बिहार की फर्स्ट रामसर साइट बनी है और ये हाल ही का करंट अफेयर है। और इसी के साथ उत्तराखंड की भी, उत्तराखंड को भी अपनी पहली रामसर साइट मिली थी आसन कंजर्वेशन रिजर्व के रूप में। साथ ही बिहार का जो फर्स्ट बर्ड फेस्टिवल है ये नागी नकटी बर्ड सेंचुरी में हाल ही में संपन्न हुआ है। लोक कला उत्सव उत्सवम 2021 किस राज्य में शुरू हुआ? तो ये हुआ केरल में। केरल की बात करें तो यहाँ के सीएम है पिनराई विजयन, गवर्नर है आरिफ मोहम्मद खान और कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। केरल से जुड़े Current Affairs की बात करें तो इंडिया की पहली सोलर पावर्ड मिनिएचर ट्रेन ये केरल में जो है इसको लॉन्च किया गया है। मिनिएचर मतलब कि किसी बड़े रूप का एक छोटा रूप, उसको मिनिएचर बोलते हैं। तो बड़ी ट्रेनें जो होती हैं तो उसका एक छोटा रूप यहाँ पर लॉन्च किया गया है।
साथ ही के फोन यानी केरला फाइबर ऑप्टिक्स नेटवर्क, इसका फर्स्ट फेज भी यहाँ पर लॉन्च किया गया है। साथ ही वीपी जॉय, इनको केरल के चीफ सेक्रेटरी के रूप में चुना गया है, इलेक्ट किया गया है या अपॉइंट किया गया है। निम्नलिखित में से कौन कार्बन वॉच लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य या केंद्र शासित प्रदेश बन गया है? तो ये बन गया है चंडीगढ़। तो जो ये कार्बन वॉच जो है ये मोबाइल एप्लीकेशन, तो इसके तहत जो है कोई भी इंडिविजुअल, कोई भी व्यक्ति है तो उसके कार्बन फुटप्रिंट के बारे में पता लगाया जा सकता है। अब ये कार्बन फुटप्रिंट क्या होता है? तो कार्बन फुटप्रिंट का मतलब होता है कि एक व्यक्ति जो है अपनी ह्यूमन एक्टिविटीज़ के द्वारा कितनी ग्रीन हाउस गैस या फिर carbon dioxide, carbon dioxide release कर रहा है, तो उससे इसमें यहाँ पर पता चल जाता है। ठीक है, ये आप याद रखना कार्बन फुटप्रिंट। और चंडीगढ़ जो है ये पंजाब और हरियाणा की जो है जॉइंट कैपिटल है, ये भी आपको मालूम ही होगा। और यहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेटर हैं ये हैं VP Singh Badnore. Bill and Melinda, Bill and Melinda Gates Foundation और निम्नलिखित में से किसने भारत में स्वास्थ्य अनुसंधान के विकास, आचरण और प्रचार का समर्थन करने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं सी एस I R के साथ, यानी Council of Scientific and Industrial Research. और फ्रेंड्स ऑप्शन बी भी आप, आप अभी याद रखना आई सी ए आर, ठीक है, इसके बारे में बात करेंगे। तो ये जो है इन्होंने Bill and Melinda Gates Foundation ने और सी एस I R ने जो है एक एम ओ यू साइन किया है to support the development, conduct and promotion of health research in India. अब देखिए जो ऑप्शन बी था हमारे पास आई सी ए आर यानी Indian Council of Agriculture Research, तो इसके डायरेक्टर जनरल हैं डॉक्टर त्रिलोचन मोहापात्रा। ये मैंने आपको यहाँ पर इसलिए इंक्लूड किया है क्योंकि एन टी पी सी एग्जाम में ये पूछा गया था क्वेश्चन। और सी एस I R के बारे में जान लेते हैं जो हमारे इस क्वेश्चन का आंसर है। तो इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं, ठीक है, ये हैं शेखर सी मांडे। साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि सी एस I R के प्रेसिडेंट जो भारत ये होते हैं भारत के प्रधानमंत्री जो कि नरेंद्र मोदी हैं, और इसके वाइस प्रेसिडेंट होते हैं जो हेल्थ मिनिस्टर हैं जो कि हर्षवर्धन हैं। तो ये दोनों इंस्टीट्यूट फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कभी-कभी क्या होता है ना कि हमारे हमको ये बुक्स में भी नहीं मिलते हैं दोनों इंस्टीट्यूट, इनके डायरेक्टर जनरल, तो ये जो है आप हमें इनको नोट कर लीजिएगा, कोई भी एग्जाम हो इन दोनों को ज़रूर पढ़ कर जाना, ये पूछ लिए जाते हैं और हम इनको जो है पढ़ना भूल जाते हैं, सी एस I R और आई सी ए आर। मध्य प्रदेश के किस शहर का नाम बदलकर नर्मदापुरम रखा जाएगा? तो ये रखा जाएगा होशंगाबाद का नाम। तो मध्य प्रदेश चीफ मिनिस्टर शिवराज सिंह चौहान ने अनाउंस किया है कि होशंगाबाद सिटी का नाम जो है अब नर्मदापुरम रखा जाएगा, और ये अनाउंसमेंट इन्होंने नर्मदा जयंती प्रोग्राम के तहत किया है जो कि होशंगाबाद में मनाई जा रही है।
किस शहर में स्थित सर एम विश्वेश्वरैया टर्मिनल अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस भारत का पहला केंद्रीकृत यानी सेंट्रलाइज्ड एसी रेलवे टर्मिनल बन गया है? इंग्लिश में भी देख लेते हैं इस क्वेश्चन को। कभी-कभी क्या होता है ना, हिंदी में क्वेश्चन समझ में ही नहीं आता क्योंकि हिंदी की लैंग्वेज थोड़ी अटपटी सी हो जाती है, तो आप उसको इंग्लिश में भी पढ़ लिया कीजिए। Sir M Visvesvaraya terminal in which city has become India's first centralised AC railway terminal equipped with state of the art facilities. तो ये बन गया है बेंगलुरु का। तो बेंगलुरु में है ये सर एम विश्वेश्वरैया टर्मिनल, ठीक है। और जब बात हो रही है इनकी तो आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये सर एम विश्वेश्वरैया हैं इनको 1955 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था और इनका जो बर्थडे है ये 15 सितंबर को इंजीनियर्स डे के रूप में मनाया जाता है। और ये एसी का मतलब यहाँ पर आप समझ ही गए होंगे कि air condition air conditioned railway terminal ये बन गया है। वोल्टेज सोर्स कन्वर्टर तकनीक का उपयोग करने वाले देश के पहले हाई वोल्टेज डायरेक्ट करंट यानी एचवीडीसी सिस्टम का नाम बताइए। फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस तरह के क्वेश्चन हमसे स्किप भी हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आप ज़रूर नोट कर लीजिएगा क्योंकि ये हमारे न्यूज़ में हमारे सामने नहीं आते, अगर आते भी हैं तो हम इनको इम्पोर्टेंस इम्पोर्टेंस नहीं देते हैं, तो इसलिए आप इसको याद रखिएगा। इंग्लिश में भी पढ़ लेते हैं। Name the country's first high voltage direct current HVDC system to use the voltage source converter technology. तो इसका आंसर होगा option C, Pugalur Thrissur HVDC system. तो ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसको इनोग्रेट किया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। तो देखिए ये जो है 2000 मेगावाट की जो है ये एनर्जी केरल को सप्लाई कर सकेगा और इसको पावर ग्रिड द्वारा डेवलप किया गया है। तो इसके तहत क्या होगा, अब जो ये जो ये कन्वर्टर लगाया गया है तो इसके तहत क्या है, अब लैंड रिक्वायरमेंट की जो है लैंड रिक्वायरमेंट जो है वो अब कम चाहिए होगी, लैंड की रिक्वायरमेंट अब कम चाहिए होगी, ये इसका फ़ायदा रहेगा। हाल ही में संयुक्त राज्य अमेरिका ने जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते को फिर से ज्वाइन कर लिया है, यानी पेरिस एग्रीमेंट को फिर से ज्वाइन कर लिया है। किस वर्ष यह इस समझौते से बाहर हो गया था? तो ये हो गया था 2020 में, जब ट्रंप यहाँ के प्रेसिडेंट थे, ठीक है। तो 2020 में बाहर हो गया था और अब फिर से जो बाइडन कैबिनेट ने कहा है कि हम पेरिस एग्रीमेंट में फिर से शामिल हो रहे हैं। और अगर पेरिस एग्रीमेंट की हम बात करें तो 2016 में ये साइन हुआ था और इसका जो है मकसद वो ये है कि जो ग्रीन हाउस गैस एमिशन है ये 2 डिग्री सेल्सियस या फिर प्रेफरेबली 1.5 डिग्री सेल्सियस से कम रखा जा सके as compare to pre industrial temperature. अब ये प्री इंडस्ट्रियल का मतलब है यहाँ पे 1850 से 1900 तक का समय, ठीक है, इसको बोलते हैं pre industrial era. Pre industrial pre industrial years जो बोलते हैं वो 1850 से 1900 के बीच का होता है।
ग्यारह वर्षों में पहली बार देश में आत्महत्या की दर में वृद्धि देखने के बाद किस देश ने मिनिस्टर ऑफ लोनलीनेस यानी अकेलापन को दूर करने के लिए एक मंत्री नियुक्त किया है? तो ये किया है जापान ने और इनका नाम है तेत्सुशी साकामोटो। तो फ्रेंड्स 2020 में जो है यहाँ पर काफ़ी सुसाइड रेट्स बढ़ गए हैं, खास करके जो यहाँ पर वीमेन हैं उनके सुसाइड रेट्स काफ़ी बढ़ गए हैं। तो इसी वजह से उनको सहयोग करने के लिए, लोगों को अगर अकेलापन लगता है तो उनके सहयोग करने के लिए इस मिनिस्ट ये मिनिस्ट्री बनाई गई है। और कैपिटल जो है जापान की टोक्यो है, करेंसी जापानीज येन है, प्राइम मिनिस्टर है योशिहाइड सुगा। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जाप, जापान में जो अब करंट एरा चल रही है ये है रीवा। ये क्वेश्चन भी आपका एग्जाम में पूछा गया था अभी एनटीपीसी में, तो इसलिए इसको भी नोट कर लीजिएगा। सांप के काटने पर लोगों और डॉक्टरों की मदद करने के लिए स्नेकपीडिया मोबाइल ऐप किस राज्य में शुरू किया गया? तो ये किया गया है केरल में। तो फ्रेंड्स इस ऐप के थ्रू जो है आपको क्या ट्रीटमेंट देना है, फर्स्ट एड क्या हो सकता है, है ना, और क्या-क्या मिथ हैं उनको भी, जो झूठी बातें होती हैं स्नेक बाइट से रिलेटेड, तो उसको भी दूर किया जाता है। तो काफ़ी अच्छी ऐप है ये। भारत और विश्व बैंक ने किस राज्य में शिक्षा में सुधार के लिए अड़सठ मिलियन यूएस डॉलर के प्रोजेक्ट पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option C, Nagaland. So friends Nagaland में शिक्षा सुधार के लिए ये प्रोजेक्ट साइन किया गया है। साथ ही अगर नागालैंड की बात करें तो कैपिटल कोहिमा, गवर्नर हैं यहाँ के आर एन रवि, चीफ मिनिस्टर हैं नेफियू रियो। साथ ही आपको बता दें कि नागालैंड को लैंड ऑफ फेस्टिवल्स के नाम से जाना जाता है और नागालैंड में भूत जोलोकिया, जिसे घोस्ट पेपर भी बोलते हैं, ये यहाँ की काफ़ी फेमस है क्योंकि इसको वर्ल्ड की हॉटेस्ट चिली यानी हॉटेस्ट मिर्ची के रूप में जाना जाता है। ठीक है, और यहाँ की जो हाईएस्ट पीक है इसका नाम है माउंट सारामती। साथ ही आपको बता दें अगर बात वर्ल्ड बैंक की हो रही है तो हाल ही के Current Affairs की अगर बात करें तो इंडिया और वर्ल्ड बैंक ने जो है सोशल प्रोटेक्शन प्रोग्राम असिस्टेंस के लिए 400 मिलियन यूएस डॉलर के लोन एग्रीमेंट को भी साइन किया है। साथ ही वर्ल्ड बैंक ने वेस्ट बंगाल में वाटरवेज इंप्रूवमेंट के लिए 105 मिलियन यूएस डॉलर की राशि के लिए कमिटमेंट की है। तो ये सभी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप नोट कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स ये क्वेश्चन देखें तो मैं आपको एक कमेंट दिखाना चाहूँगा जो हमारी तेईस फरवरी की वीडियो पर आया है। तो ये है मिस्टर सुरजीत, इन्होंने लिखा है, हेलो सर, मैं डेली आपकी Current Affairs की वीडियो देखता हूँ। मेरा तेरह फरवरी को पीसीएस एग्जाम था, उसमें उड़ीसा की स्कीम के रिलेटेड क्वेश्चन आया था, सुजल मिशन। वो मैंने आपकी वीडियो में सुना था जब आप प्रीवियस Current Affairs रिपीट करते हो किसी क्वेश्चन में उस टाइम। मुझे और भी बहुत सारे क्वेश्चंस में हेल्प मिली आपके Current Affairs सेशन से। Thank you so much sir, from Surjeet, Moga, Punjab.
तो फ्रेंड्स, ये कमेंट आपको दिखाने का मकसद ये है कि आप लोग सही प्लेटफॉर्म पर डेली अपना कीमती समय इन्वेस्ट कर रहे हैं। जिस तरह से सुरजीत अपना एग्ज़ाम अच्छा कर पाए हैं, उसी तरह आप भी हमारे करंट अफेयर्स हेल्पफुल ज़रूर पाएंगे, ऐसा हम आपको विश्वास दिलाते हैं। इसलिए आप लोग डेली बस 10 से 15 मिनट इन करंट अफेयर्स के लिए ज़रूर निकाला कीजिए, इतनी आपसे रिक्वेस्ट है। अब देखते हैं इस क्वेश्चन को। भारतीय रिजर्व बैंक ने Deccan cooperative bank, Deccan urban cooperative bank के ग्राहकों पर एक हज़ार रुपये तक निकालने की सीमा लगाई है। इस बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स, ये बैंक जो है कर्नाटक के विजयपुर में स्थित है। और आपको मालूम होगा कि जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, ये जितने भी वीक कोऑपरेटिव बैंक है इन पर एक्शन ले रही है और इसने जो है अब एक हज़ार रुपये विड्रॉल कैप लगा दी है। साथ ही आपको ये भी मानना जानना चाहिए, आप नोट कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, DICGC, इसकी फुल फॉर्म होती है deposit insurance and credit guarantee corporation. तो ये जो है आरबीआई की सब्सिडरी है और ये पाँच लाख रुपए तक का इंश्योरेंस आपके बैंक डिपॉजिट पर प्रोवाइड कराती है, तो इसलिए आपका पैसा जो है सेफ रहता है। तो ये फैक्ट आप ज़रूर नोट कर लीजिएगा। साथ ही आपको बता दें कि आरबीआई ने हाल ही में क्या-क्या एक्शन लिए हैं और कोऑपरेटिव बैंक्स पे। तो आरबीआई ने हाल ही में महाराष्ट्र के कराड़ जनता सहकारी बैंक, इसका लाइसेंस रद्द किया है और Maharashtra based Subhadra local area bank, इसका लाइसेंस कैंसिल किया है और महाराष्ट्र का oldest CKP cooperative bank, इसका लाइसेंस रद्द किया है। साथ ही महाराष्ट्र के वसंत दादा नगरी सहकारी बैंक, इसका भी लाइसेंस इसने रद्द किया है। और जो बिल्कुल लेटेस्ट है वो ये है कि कोल्हापुर के शिवम सहकारी बैंक, इसका भी लाइसेंस आरबीआई ने रद्द किया है। तो ये सभी हाल ही के करंट अफेयर्स हैं और हमने अपने प्रीवियस सेशंस में कवर किए हुए हैं, आपके रिवीजन पर्पस के लिए यहाँ पर बताए गए हैं। आगे बढ़ते हैं। समुद्र के अंदर भारत की पहली सुरंग किस शहर में 2023 तक बनकर तैयार हो जाएगी? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, मुंबई में। तो फ्रेंड्स, इससे रिलेटेड एक, एक आर्टिकल आया हुआ था द इंडियन एक्सप्रेस में, इसलिए क्वेश्चन आपको मैंने यहाँ पर इंक्लूड किया है। तो यहाँ पर इंडिया की बिगेस्ट टनल बोरिंग मशीन, इसका नाम है मवाला, तो ये यहाँ पर काम कर रही है और ये जो टनल बन रही है ये सी बेड के 20 मीटर्स बिलो पर ये टनल का काम चल रहा है। और ये टनल जो है अंडर सी टनल, इंडिया की फर्स्ट अंडर सी टनल, ये प्रियदर्शनी पार्क को चौपाटी से कनेक्ट करेगी। बात चल रही है मुंबई की। फ्रेंड्स, यहाँ पर आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट दो पॉइंट्स हैं। एक तो चैनल टनल, देखिए लास्ट में लिखा है चैनल टनल, तो ये भी अंडर सी टनल है और ये इंग्लैंड को फ्रांस से जोड़ती है। इस तरह के क्वेश्चन जो अच्छे लेवल के एग्जाम होते हैं, जैसे पीसीएस लेवल के एग्जाम होते हैं, वहाँ पर पूछ लिए जाते हैं और हम सोचते हैं कि हमने किसी बुक में नहीं पढ़ा है, ये क्वेश्चन कहाँ से आया। तो फ्रेंड्स, इसी तरह से कनेक्ट करके करते हुए आप पढ़िए हमारे साथ, ठीक है। चैनल टनल जो है ये इंग्लैंड को फ्रांस से कनेक्ट करती है। फिर दूसरा है सेकंड टनल, तो ये जो है ये जापान में है। आगे बढ़ते हैं। Confederation of real estate developers association of India यानी C R E D A I ने कंस्ट्रक्शन श्रमिकों के बैंक खाते खोलने की सुविधा के लिए किस भुगतान बैंक के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, India post payment bank के साथ। तो फ्रेंड्स इन्होंने एक एमओयू साइन किया है, किस लिए? जो भी एक्स वर्कर्स हैं, है ना, तो उनका जो है, सॉरी माफ़ कीजिएगा, जो कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं तो उनका बैंक अकाउंट खोलने से रिलेटेड ये एमओयू साइन किया गया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है ये जो मिनिस्ट्री ऑफ कम्युनिकेशन के अंतर्गत एक डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट आता है, तो इसके अंदर इसको सेटअप किया गया है और ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द्वारा 100% ओन्ड बैंक है। और 30 जनवरी 2017 को इसको रांची और रायपुर से एज अ पायलट प्रोजेक्ट के रूप में लॉन्च किया गया था। फ्रेंड्स पायलट प्रोजेक्ट वे होते हैं जो किसी, जो हम पहले टेस्टिंग करते हैं किसी प्रोजेक्ट की, पहले छोटे लेवल पर उसको जो है हम लॉन्च करते हैं। इससे क्या होता है कि हमको ये मालूम चल जाता है कि क्या ये प्रोजेक्ट सही कार्य कर रहा है, क्या ये बड़े स्तर पर लॉन्च करने के लिए रेडी है। जैसे हम कोई व्हीकल सीखते हैं तो पहले हम उसको छोटी जगह पर ले जाते हैं, है ना, पहले हम देखते हैं पायलट बेसिस पर कि क्या हम सही चला रहे हैं व्हीकल को, उसके बाद हम जो है ट्रैफिक एरिया में निकलते हैं। सेम बात यहाँ पर है। तो पायलट, कोई भी स्कीम अगर पायलट बेसिस पर लॉन्च की गई है, इसका मतलब है उसको छोटे स्तर पर अभी जांचा जा रहा है। और बात है अब देखिए तीसरा पॉइंट, तो फ्रेंड्स जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है तो इसमें जो है आप एक लाख रुपए तक क्या जो है अपना डिपॉजिट जमा करा सकते हैं। और पी के बिसोई ये इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के डायरेक्टर एंड चेयरमैन हैं और जे वेंकट रामू ये इस बैंक के एमडी एंड सीईओ हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए जो क्वेश्चन में बात हो रही है C R E D A I की, तो इसने हाल ही में बी सी ए सिंगापुर के साथ भी रियल एस्टेट सेक्टर से रिलेटेड एक एमओयू साइन किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस तारीख को गहन मिशन इंद्रधनुष, इंग्लिश में बात करें तो इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष लॉन्च किया था? तो ये किया था फ्रेंड्स इन्होंने 8 अक्टूबर 2017 को। ये क्वेश्चन इसलिए लिया गया है क्योंकि हाल ही में डॉक्टर हर्षवर्धन जो कि हेल्थ मिनिस्टर हैं, इन्होंने इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष 3.0 लॉन्च किया है, यानी इसका थर्ड फेज लॉन्च किया है। तो फ्रेंड्स इससे रिलेटेड अगर आपके पास क्वेश्चन आएगा तो ये इसी से जुड़ा हुआ आएगा कि ये मिशन आखिर शुरू कब किया गया था। तो 8 अक्टूबर 2017 को इसे शुरू किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा। तो इस प्रोग्राम के तहत क्या होता है, इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष प्रोग्राम के तहत क्या है कि 2 साल तक के बच्चे हैं और जो भी प्रेग्नेंट वुमेन हैं तो उनके लिए जो भी ज़रूरी वैक्सीन है उसको प्रोवाइड कराया जाता है, उनको कवर किया जाता है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि मिशन इंद्रधनुष, इससे पहले तो हमने पढ़ा इंटेंसिफाइड मिशन इंद्रधनुष, लेकिन जो मिशन इंद्रधनुष है ये 2014 दिसंबर में लॉन्च किया गया था और ये 12 वैक्सीन प्रिवेंटेबल डिजीज़ के खिलाफ वैक्सीन प्रोवाइड कराता है। तो इसमें 12 वैक्सीन हैं इस तरह की जो प्रोवाइड कराई जाती हैं। साथ ही फ्रेंड्स इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम की अगर बात करें भारत में तो 1978 में ये एक्सपेंडेड प्रोग्राम ऑफ इम्यूनाइजेशन, इम्यूनाइजेशन के रूप में इंट्रोड्यूस किया गया था और 1985 में इसको यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम के रूप में इसको मॉडिफाइड किया गया। फ्रेंड्स, ये वाला टॉपिक आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो भी ये वाला पॉइंट है आपके लिए कि यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम ये कब लॉन्च किया गया था, तो 1985 में। ये कई बार एग्जाम में पूछा भी जा चुका है। हाल ही में पुडुचेरी के सीएम वी नारायणसामी ने विश्वास मत खो देने के बाद इस्तीफा दे दिया। पुडुचेरी विधानसभा में कितनी सीटें हैं? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी। तो यहाँ पर 33 सीटें हैं। तो फ्रेंड्स, इन्होंने जो है इस्तीफा दे दिया पहले ही, इनके पास सीट्स नहीं थी कि ये अपना बहुमत साबित, साबित कर पाएँ। और यहाँ पर 33 मेंबर की ये असेंबली है, जिनमें 5 जो हैं ये एससी के लिए रिजर्व हैं और 3 मेंबर जो हैं ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा नॉमिनेट किए जाते हैं। और यहाँ के स्पीकर कौन है लेजिस्लेटिव असेंबली के? ये हैं वी पी शिवा कोंजू, शिवा कोजुंडू। ठीक है, थोड़ा नाम अजीब है तो ये आप देख लीजिएगा, इनको भी नोट कर लीजिएगा कि स्पीकर की भूमिका यहाँ पर काफ़ी अहम रहती है, तो इसलिए पूछा जा सकता है। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने वी एल एस आर सैम के दो सफल परीक्षण किए हैं। तो V L S R SAM में वी अक्षर का क्या मतलब है? तो चार ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, वर्टिकल, वेरिएंट, व्हीकल या वेटरन। तो डी तो आप ऑब्वियसली आप इसको कट कर दोगे, तो इसमें सही आंसर है ऑप्शन ए वर्टिकल। तो यहाँ पर डी ओ, डी आर डी ओ ने जो है V L S R SAM यानी vertical launch short range surface to air missile है। फ्रेंड्स, ये कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा ही पूछा जा सकता है कि किस तरह की मिसाइल है, सरफेस टू सरफेस या सरफेस टू एयर या एयर टू सरफेस, इस तरह की पूछे जाते हैं। तो ये सरफेस टू एयर मिसाइल है और इसको जो है इंटीग्रेटेड टेस्ट रेंज चांदीपुर जो कि उड़ीसा में है, यहाँ से इसको इसका परीक्षण किया गया है और ये इंडियन नेवी के लिए जो है यहाँ पर लॉन्च की गई है। हाल ही में उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने एन टी राव की एक राजनीतिक जीवनी जारी की। वह किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री थे? तो फ्रेंड्स, ये आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री थे। आपको बता दें कि अभी आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं वाई एस जगन मोहन रेड्डी, है ना। इनसे पहले थे चंद्रबाबू नायडू। तो जो चंद्रबाबू नायडू हैं ये इनके सन इन लॉ हैं, ठीक है, यानी इनके, अ, जो है सन इन लॉ हैं और ये इनके, अ, फादर इन लॉ रहे हैं एन टी राव। तो एन टी राव की अगर बात करें तो इनकी जो ये जो इन जो इनकी एक पॉलिटिकल बायोग्राफी लॉन्च की गई है, इसका नाम है मैवरिक मसीहा और इसको किसने लिखा है? इसको लिखा है रामेश कंडुला ने। और अगर हम एन टी राव की बात करें तो ये जो है फ्रेंड्स तेलुगु देशम पार्टी, इसको इन्होंने फाउंड किया था, इसके फाउंडर रहे हैं 1982 में और 3 बार ये आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर रह चुके हैं। इनका पूरा नाम है नंदामुरी तारका राम राव, ठीक है, एन टी आर राव इनको बोला जाता था। और ये फ्रेंड्स काफ़ी फेमस एक्टर भी रह चुके हैं, पहले ये एक्टर ही थे, उसके बाद ही इन्होंने राजनीति में प्रवेश किया।
निम्नलिखित में से किसने पूर्व सेवा पूर्व सेवा कर्मियों को भारत में अपने नेटवर्क में काम के अवसर प्रदान करने के लिए महानिदेशालय पुनर्वास यानी डायरेक्टोरेट जनरल रीसेटलमेंट के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं अमेजॉन इंडिया ने। तो फ्रेंड, जो भी एक्स सर्विस पर्सनल हैं तो उनको जो है काम दिलाने के लिए अमेजॉन इंडिया ने यहाँ पर डायरेक्टरेट जनरल रिसेटलमेंट के साथ एक एमओयू पर साइन किए हैं। और अमेज़न की आप बात करें तो फ्रेंड्स, अमेज़न ने हाल ही में एक ई कॉमर्स कंपनी है सेल्स, इसको भी इन्होंने एक्वायर किया है। और इन्होंने जो है इससे पहले एक पॉडकास्ट नेटवर्क है वंडरी, इसको भी एक्वायर किया है। तो इस तरह से चार ऑप्शन देखे आपको पूछा जा सकता है कि किसने इनको एक्वायर किया है, तो ये आप नोट डाउन कर लीजिएगा। एचएसबीसी के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 में भारत की विकास दर का अनुमान क्या है? तो ये है फ्रेंड्स 11.2%। साथ ही आपको ये बता दें कि जो एचएसबीसी ये है, इसका headquarters London in United Kingdom में है और ये एक इन्वेस्टमेंट बैंक या फिर एक फाइनेंशियल सर्विसेज के रूप में कार्य करता है। 2020 में कौन सा देश भारत का टॉप ट्रेड पार्टनर बना? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। तो फ्रेंड्स, आत्मनिर्भर भारत पर इतना जोर देने के बाद भी जो है चाइना हमारा सबसे बड़ा ट्रेड पार्टनर है और 77.7 बिलियन यूएस डॉलर का ट्रेड जो है चाइना के साथ 2020 में हुआ है। और अगर हम टोटल इंपोर्ट की बात करें तो उसमें चाइना नंबर वन है जहां से हम आयात करते हैं, इसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स है और तीसरे नंबर पर है संयुक्त अरब अमीरात। किस कंपनी ने सौवें के नाइन वज्र एक सौ पचपन एम एम बावन कैलिबर वाले स्वचालित हॉविट्जर की डिलीवरी सफलतापूर्वक पूर्ण की, जिसे सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे ने गुजरात में सूरत के पास हजीरा से रवाना किया? तो ये क्या है फ्रेंड्स, एल एंड टी ने। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। और अगर हम एल एंड टी की बात करें यानी लार्सन एंड टुब्रो, तो इसका जो हेडक्वार्टर्स है ये मुंबई में है और इसके जो सीईओ हैं और एमडी हैं ये हैं एस एन सुब्रमण्यम। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये सीईओ और एमडी हैं एल एन टी के एस एन सुब्रमण्यम, इन्हें हाल ही में नेशनल सेफ्टी काउंसिल का चेयरमैन भी अपॉइंट किया गया है। और बीईएल यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड ने हाल ही में एल एन टी के साथ एक एमयू भी, एमओयू भी साइन किया है, तो ये किया है ग्रीन रोबोटिक्स के लिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नोआपारा से दक्षिणेश्वर तक किस मेट्रो की उत्तर दक्षिण लाइन का उद्घाटन किया? तो ये किया है फ्रेंड्स कोलकाता मेट्रो की उत्तर दक्षिण लाइन का उद्घाटन इन्होंने किया है।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने उत्तर प्रदेश में किस स्थान पर फायर सेफ्टी प्रशिक्षण के लिए डीआरडीओ कौशल केंद्र का उद्घाटन किया? तो ये किया इन्होंने उत्तर प्रदेश के पिलखुआ में। और फ्रेंड्स, ये फैसिलिटी किसके द्वारा बनाई गई है? तो डीआरडीओ की एक लेबोरेटरी है, centre for fire explosive and environment safety CFEES, तो इसके द्वारा ये फैसिलिटी प्रोवाइड कराई गई है। तो यहाँ पर जो भी फायर सेफ्टी टेक्नोलॉजी है तो उससे जुड़ी जो है जितनी भी टेक्नोलॉजी है वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड कराई जाएगी। जिंदल पावर के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, यानी नए चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? तो ये बनाए गए हैं अनिल कुमार झा। और आपको बता दें कि जो अनिल कुमार झा हैं ये कोल इंडिया के पहले इस फॉर्मर चीफ रह चुके हैं। भारतीय एयरटेल ने भारत में 5G सेवाओं के लिए किस कंपनी के साथ समझौता किया है? तो ये समझौता किया है इन्होंने क्वालकॉम के साथ। और क्वालकॉम जो है ये यूनाइटेड स्टेट्स बेस्ड एक चिप मेकर कंपनी है। और भारतीय एयरटेल की बात करें तो इसके चेयरमैन है सुनील भारती और इंडिया और साउथ एशिया में भारतीय एयरटेल के एमडी एंड सीईओ हैं गोपाल विट्ठल। किस राज्य सरकार ने सार्वजनिक परिवहन को बढ़ावा देने के लिए उबराइजेशन योजना शुरू की है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, आसाम। तो आसाम स्टेट ट्रांसपोर्ट कॉरपोरेशन ने एंटरप्रेन्योर्स को ट्रांसपोर्ट सेक्टर में डेवलपमेंट करने के लिए उबराइजेशन स्कीम लॉन्च की है और 70 करोड़ रुपए इस स्कीम के लिए अलॉट किए गए हैं। आसाम के सीएम है सर्बानंद सोनोवाल, गवर्नर हैं जगदीश मुखी और कैपिटल है दिसपुर। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए Kaziranga national park, Manas national park जो कि टाइगर रिजर्व भी हैं ये, Nameri tiger reserve, Dibru Saikhowa national park, Orang national park, Dehing Patkai national park, Deepor Beel bird sanctuary और चंदुबी लेक, ये सभी आसाम में हैं और आपके एग्जाम में स्टैटिक जीके के पोर्शन को कवर करते हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि आसाम को land of the red river and blue hills के नाम से जाना जाता है। साथ ही माजुली आइलैंड, तो फ्रेंड्स ये भारत का पहला आइलैंड है जिसको डिस्ट्रिक्ट बनाया गया था 2016 में। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि आसाम को जो है पहले प्रगज्योतिषा इस नाम से जाना जाता था, उसके बाद फिर इसे कामरूपा के नाम से भी जाना लगा और अब तो यहाँ पर एक डिस्ट्रिक्ट भी है कामरूप नाम से। आसाम गवर्नमेंट के अगर हम हाल ही में लॉन्च किए गए स्कीम्स की बात करें तो देखिए आसाम गवर्नमेंट ने प्रज्ञान भारती और भाषा गौरव स्कीम इसको लॉन्च किया है ऑथर्स एंड स्टूडेंट्स के लिए। साथ ही आसाम सीएम ने किसान रथ मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। आसाम गवर्नमेंट ने अरुणोदय स्कीम इसको लॉन्च किया है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में आसाम में महाबाहु ब्रह्मपुत्र इनिशिएटिव इसको लॉन्च किया। साथ ही आसाम सीएम ने हाल ही में गुवाहाटी में छत्तीसवें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप को इनोग्रेट किया। साथ ही फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमन ने हाल ही में गुवाहाटी में चाह बगीचा धन पुरस्कार मेला इसका थर्ड फेज जो है इनोग्रेट किया है। ये सभी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इनको आप नोट डाउन कर लीजिएगा।
दूसरे खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स की मेज़बानी कौन सा राज्य करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, कर्नाटका। तो कर्नाटक जो है खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स को इस साल 2021 में होस्ट करेगा और ये जो है एक डीम यूनिवर्सिटी है यहाँ पर बेंगलुरु में जैन, तो यहाँ पर ये खेले जाएंगे। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इस बार यूनिवर्सिटी गेम्स में योगासन और मल्लखंब इसको भी ऐड किया गया है और मध्य प्रदेश का स्पोर्ट्स स्टेट स्पोर्ट्स है मल्लखंब, ये भी आप याद रखना। और जो फर्स्ट एडिशन है Khelo India youth Khelo India university games का, ये उड़ीसा के भुवनेश्वर में 2020 में खेले गए थे, यानी जो सबसे पहली बार खेले गई हैं 2020 में। कर्नाटक के सीएम है बी एस येदियुरप्पा, गवर्नर है वाजूभाई वाला और कैपिटल है बेंगलुरु। अगर हम कर्नाटक से जुड़े हाल ही Current Affairs की बात करें तो कर्नाटक ने जो है प्रॉपर्टी रजिस्ट्रेशन के लिए ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी का यूज़ करने के लिए कहा है। साथ ही कर्नाटक गवर्नमेंट जो है ये 1000 स्किल्ड नर्सेस को ब्रिटेन भेजेगी। और कर्नाटक सीएम ने हाल ही में अवलोकना सॉफ्टवेयर इसको भी लॉन्च किया। साथ ही इंडिया ने कर्नाटक के मांड्या डिस्ट्रिक्ट में लिथियम सोर्सेस जो है इनका पता लगाया है। साथ ही वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म ये भी हुबली में इनॉग्रेट किया जाएगा। किस स्टेडियम को अब नरेंद्र मोदी स्टेडियम के नाम से जाना जाएगा? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, मोटेरा स्टेडियम। ये स्टेडियम के जो बैक साइड में आप जो रिवर देख रहे हैं तो ये साबरमती रिवर है। इसके बारे में और जान लेते हैं। तो इस स्टेडियम का उद्घाटन किया है प्रेसिडेंट श्री रामनाथ कोविंद जी ने। तो यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने ये कहा है कि इस स्टेडियम का नाम सरदार पटेल स्टेडियम नहीं है, इसका नाम जो ओरिजिनल है ये मोटेरा स्टेडियम है। और यहाँ पर एक कॉम्प्लेक्स है सरदार पटेल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, तो इस कॉम्प्लेक्स का पार्ट है ये स्टेडियम, जो नरेंद्र मोदी स्टेडियम है ये इस स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का पार्ट है। तो जैसे कि कंट्रोवर्सी हुई कि सरदार पटेल स्टेडियम का नाम बदलकर नरेंद्र मोदी स्टेडियम क्यों किया गया है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने इस पर एक क्लैरिफिकेशन दिया है कि यहाँ पर जो है ये पूरा एक कॉम्प्लेक्स है सरदार पटेल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स, जहाँ पर कि 20 तरह के गेम खेले जा सकते हैं, including football, hockey, basketball, kabaddi, boxing, lawn tennis, ये सभी यहाँ पर खेले जा सकते हैं। इसी तरह क्रिकेट भी यहाँ पर खेला जा सकता है। तो जो ये स्टेडियम है ये स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स का पार्ट है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि यहाँ पर दो पेविलियन एंड्स भी हैं। क्रिकेट में दो पेविलियन एंड्स होते हैं, एक एंड पर जो है होस्ट कंट्री बैठती है और दूसरी एंड पर जो है जो ओपोजिशन है वो बैठती है। तो यहाँ पर एक एंड का नाम है रिलायंस और दूसरे एंड का नाम है अडानी। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि भारत में दो क्रिकेट स्टेडियम हैं जो हॉकी प्लेयर्स के नाम पर हैं। एक तो है कैप्टन रूप सिंह स्टेडियम, ये ग्वालियर में है, और एक लखनऊ में है के डी सिंह बाबू स्टेडियम। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि नौ स्टेडियम भारत में ऐसे हैं जो प्रधान जो पूर्व प्रधानमंत्री लेट जवाहरलाल नेहरू जी के नाम पर हैं। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि 2019 में फिरोज शाह कोटला स्टेडियम जो न्यू दिल्ली में है, इसका नाम अरुण जेटली स्टेडियम कर दिया गया था।
और आपको ये भी मान जानना चाहिए कि कोझिकोड केरला में ईएमएस स्टेडियम है। तो ये जो है केरल के जो फर्स्ट चीफ मिनिस्टर रहे हैं, ये भी आपको जानना चाहिए कि कौन रहे हैं। इनका नाम है ईएमएस नंबूदरीपाद। फ्रेंड्स, आपको एक अगर मैं एक बताऊं एक घटना, तो मेरे फादर जब इंटरव्यू देने जाते थे पहले, वे गजेटेड ऑफिसर रहे हैं, तो उनसे इंटरव्यू में एक बार पूछा गया था कि केरल के जो सीएम हैं ईएमएस नंबूदरीपाद, तो इनका पूरा नाम क्या है, यानी उनको ईएमएस का नाम पूछा गया था कि क्या है, तो इनका नाम है, इनका नाम है इलमक्कुलम मनक्कल संकरन नंबूदरीपाद। तो इस तरह के क्वेश्चन भी इंटरव्यू में पूछ लिए जाते हैं। अगर आप कभी इंटरव्यू में जाएं तो इस तरह के क्वेश्चन भी आप अपने ध्यान में रखें। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन उत्तर प्रदेश का तीसरा लाइसेंस प्राप्त अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा बन गया है? तो ये बन गया है कुशीनगर एयरपोर्ट। तो ये जानकारी दी है minister of state for civil aviation Hardeep Singh Puri ji ने। और ये जो एयरपोर्ट है ये श्रावस्ती, कपिलवस्तु और लुम्बिनी के जो है इसके पास में है। यूपीपीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो इस तरह के क्वेश्चन बन सकते हैं। चौथा ऑप्शन दे देगा और पूछ लेगा कि ये जो बना है, जो ये एयरपोर्ट है, ये किस प्लेस की विसिनिटी में नहीं है, यानी किसके पास में नहीं है। तो तीन ऑप्शन ये सही रहेंगे और चौथे वाला ऑप्शन दे देगा आपको पूछने के लिए। तो इस तरह से क्वेश्चन बनते हैं, अपने आप भी आप फ्रेम कर सकते हैं। और जो बाकी के दूसरे इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स कौन से हैं उत्तर प्रदेश में, चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये लखनऊ में है, और लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट ये वाराणसी में है। साथ ही ग्रेटर नोएडा के जेवर में एक और जो है एयरपोर्ट यहाँ पर तैयार हो रहा है। और आपको ये भी जानना चाहिए कि कुशीनगर किस लिए जाना जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो बुद्धा हैं इन्होंने परिनिर्वाणा अटेन किया था। पूर्वी कांगो में संयुक्त राष्ट्र काफिले पर हमले के दौरान डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में तैनात किस देश के राजपूत को मार दिया गया या उनकी डेथ हो गई? ठीक है, तो ये हुई है फ्रेंड्स इटली के एम्बेसडर। तो यहाँ पर इनका जो पूरा एक काफिला जा रहा था वहाँ पर अटैक कर दिया गया और ये जो है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो में इटली के एम्बेसडर थे और इनका नाम था लूका एटानासियो। तो यहाँ पर एक वर्ल्ड फूड प्रोग्राम इनका एक कॉन्वॉय जा रहा था, ये भी उसी में शामिल थे। तो यहाँ पर एक अटैक हुआ जिसमें कि इनकी मृत्यु हो गई। Democratic Republic of the Congo, इसकी कैपिटल है किंशासा, करेंसी है कोंगोलीज फ्रैंक। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्वेश्चन काफ़ी। टाइम मैगजीन के सौ उभरते नेताओं की सूची में जगह पाने वाले चंद्रशेखर आज़ाद किस संगठन के प्रमुख हैं? तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, भीम आर्मी।
अच्छा, तो इनके अलावा जो है फाइव इंडियन ओरिजिन पर्सनैलिटीज़ भी इसमें इंक्लूड की गई हैं। कौन-कौन है? एक तो है विजय गाडे, दूसरे हैं ऋषि सुनाक, तीसरी है अपूर्वा मेहता, चौथी है शिखा गुप्ता और पांचवें हैं अब्सोल्वे रोहन पाउलूरी। तो इसमें आपके लिए इम्पोर्टेंट ये है कि ऋषि सुनाक ये यूनाइटेड किंगडम के फाइनेंस मिनिस्टर हैं, तो ये आप याद रखिएगा। समुद्री उत्पाद निर्यात निर्यात विकास प्राधिकरण यानी marine products export development authority, जिसे एम पी ई डी ए बोलते हैं, और सहकारी और राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम एन सी डी सी यानी नेशनल कोऑपरेटिव डेवलपमेंट कॉरपोरेशन ने समुद्री निर्यात, ठीक है, यानी मैरीन एक्सपोर्ट्स को बढ़ावा देने के लिए एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो आपको ये बताना है कि जो ये marine ex marine products export development authority है, इसका मुख्यालय कहाँ पर है। फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन इसलिए यहाँ पर इस तरह से बनाया है हमने क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है एक बार बैंक एग्जाम में, इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है, तो इसका हेडक्वार्टर्स है केरला के कोच्चि में। और ये जो है union ministry of commerce and industry के तहत आता है। और अगर हम एनसीडीसी की बात करें तो ये एक मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर के तहत एक स्टैट्यूटरी कॉरपोरेशन है। भारतीय और इंडोनेशियन नौसेनाओं ने किस क्षेत्र में पैसेज एक्सरसाइज का आयोजन किया? तो ये आयोजन किया इन्होंने अरेबियन सी में, अरब सागर में। तो जो ये पैसेज एक्सरसाइज है ये ज़रूरी नहीं है कि केवल इंडोनेशिया के साथ ही करता है भारत, ये हाल ही में जापान के साथ भी हुई है, यूनाइटेड स्टेट्स के साथ भी हुई है, ऑस्ट्रेलिया के साथ भी की गई है, फ्रांस के साथ भी की गई है, ठीक है, तो ये आप याद रखिएगा। साथ ही इंडिया ने, इंडिया, यूएस, जापान और ऑस्ट्रेलिया, इन चारों ने मिलकर हाल ही में मालाबार एक्सरसाइज भी कंक्लूड की है। ये चारों ही क्वाड कंट्रीज हैं। Senior national table tennis championship में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो ये खिताब जीता है मनिका बत्रा ने। और जो टेबल टेनिस की जो प्लेयर्स होते हैं इनको पैडलर भी बोलते हैं। लिखा है ना आगे, star paddler Manika Batra clinched her second title, तो ये इनका सेकंड टाइटल है senior national table tennis championship का। पाइमो नाम की टिकाऊ और किफ़ायती कीमत वाली ई बाइक किस संस्था द्वारा विकसित की गई? तो चार आई आई टीज़ आपके सामने हैं और आंसर होगा ऑप्शन बी, आईआईटी मद्रास। तो आईआईटी मद्रास में एक स्टार्टअप है, इनका एक स्टार्टअप है पाई बीम, तो उसने ये ई बाइक लॉन्च की है पाई मो, और तीस हज़ार रुपये इसकी कीमत है और इसके लिए कोई लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। साथ ही आपको बता दें आईआईटी मद्रास से जुड़ा जो एक Current Affairs का आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में आईआईटी मद्रास के डिस्कवरी कैंपस इसकी भी आधारशिला रखी है। एक हज़ार करोड़ रुपए की लागत से ये बनेगा।
केंद्रीय उत्पाद शुल्क दिवस हर साल किस दिन मनाया जाता है, यानी सेंट्रल एक्साइज डे ये कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 24 फरवरी को। और क्यों मनाया जाता है? क्योंकि 24 फरवरी 1944 को central excise and salt law इसको क्रिएट किया गया था। साथ ही आपको बता दें कि जो एक्साइज ड्यूटी होती है ये एक इनडायरेक्ट टैक्स होता है जो कि किसी गुड के प्रोडक्शन, लाइसेंसिंग एंड सेल पर लगाया जाता है। ठीक है, और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि एक्साइज ड्यूटी और कस्टम ड्यूटी ये दोनों अपोजिट हैं। एक्साइज ड्यूटी तो किस पे लगती है? जो डोमेस्टिकली मैन्युफैक्चर्ड गुड्स हैं उन पर लगती है, लेकिन जो कस्टम ड्यूटी है, जो भी कोई सामान बाहर से इंडिया में आ रहा है ये उस पर लगाई जाती है कस्टम ड्यूटी। अच्छा, जीएसटी के आने के बाद जो है, जो कई सारी एक्साइज ड्यूटी जिन प्रोडक्ट्स पर लगती थी वो इसमें आ गई हैं। तो अब जो है फ़िलहाल एक्साइज ड्यूटी जो है ये पेट्रोलियम एंड लिक्वर इन सभी पर लगती है, क्योंकि ये दोनों चीज़ें जीएसटी में इंक्लूड नहीं हैं। निम्नलिखित में से किसने हाइड्रोजन उत्कृष्टता केंद्र स्थापित करने के लिए ग्रीन स्टेट नॉर्वे के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन ने, यानी centre of excellence on hydrogen इसकी स्थापना की जाएगी। किस देश के तेज गेंदबाज धम्मिका प्रसाद ने क्रिकेट से संन्यासी घोषणा की? तो ये की है श्रीलंका के, ये रहे हैं धम्मिका प्रसाद, ये तेज गेंदबाज रहे हैं और 2015 के बाद से इन्होंने टेस्ट मैच नहीं खेला था, तो इन्होंने अब संन्यास ले लिया है। Global forecasting firm Oxford Economics के अनुसार कैलेंडर वर्ष 2021 में भारत की जीडीपी कितनी रहने वाली है? तो ये रहने वाली है 10.2 परसेंट और इससे पहले इन्होंने अनुमान लगाया था कि 8.8 परसेंट रहने वाली है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में लोअर भवानी प्रोजेक्ट सिस्टम के विस्तार, नवीनीकरण और आधुनिकीकरण के लिए आधारशिला रखी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, तमिलनाडु। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कोयम्बटूर में एक इवेंट के दौरान इस प्रोजेक्ट सिस्टम के एक्सटेंशन, रिनोवेशन एंड मॉडर्नाइजेशन की आधारशिला रखी। 933 करोड़ रुपए की लागत इसमें लगेगी और इस सिस्टम की टोटल लेंथ रहेगी तीन सौ पचानवे किलोमीटर। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर हैं ई के पलानीस्वामी, गवर्नर हैं बनवारी लाल पुरोहित और कैपिटल है चेन्नई। अगर हम तमिलनाडु से जुड़े हाल ही के Current Affairs की बात करें तो तमिलनाडु गवर्नमेंट ने हाल ही में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड स्कीम इसको इम्प्लीमेंट किया है। साथ ही तमिलनाडु सीएम ने हाल ही में दी ऐप इसको भी लॉन्च किया। इसका मकसद है कि जो यहाँ की पब्लिक है वो Tamil Nadu fire and rescue services को एक्सेस कर सकती है। साथ ही एल एन टी ने कुंदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्रोजेक्ट जो कि तमिलनाडु में है इसकी दो यूनिट कंस्ट्रक्ट करने का एक कॉन्ट्रैक्ट पाया है। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चेन्नई में made in India Arjun battle tank को आर्मी को समर्पित किया। साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आईआईटी मद्रास जो कि तमिलनाडु में स्थित है इसके डिस्कवरी कैंपस की आधारशिला रखी है।
विजय सांपला ने किस आयोग के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार संभाला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, National Commission for Scheduled Caste. अगर हिंदी मीडियम वाले एस्पिरेंट जो देख रहे हैं तो वे इसको नोट करें, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग, इसके अध्यक्ष इनको बनाया गया है। ये पंजाब से भारतीय जनता पार्टी के एक लीडर हैं। इससे पहले रामशंकर कटारिया ये इस आयोग के अध्यक्ष थे और इसके जो उपाध्यक्ष थे ये थे एल मुरुगन। तो ये मई 2020 से ये पद खाली था और अब इस पर नियुक्ति कर दी गई है। साथ ही अरुण हालदार, इनको वाइस चेयरमैन पद के लिए रिकमेंड किया गया है और यहाँ पर दो मेंबर और चुने गए हैं, अनुज बाला और सुभाष पारदी। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको काफ़ी इंपॉर्टेंट नोट्स इस कमीशन से रिलेटेड प्रोवाइड करा रहा हूँ जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। बैंक एग्जाम में तो नहीं पूछा जाएगा, लेकिन अगर आप और किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो एसआई हो या फिर पीसीएस हो, किसी भी स्टेट का, वहाँ पर यहाँ से एक पॉइंट जरूर मिलकर आता है और वो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ, तो आप देखते रहिए। सबसे पहले तो ये कि National Commission for Scheduled Caste यानी एनसीएससी, ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है, संवैधानिक संस्था है। क्यों है? क्योंकि इसको आर्टिकल 338 के तहत बनाया गया है, कॉन्स्टिट्यूशन के तहत इसको बनाया गया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि इससे पहले इसको एक ही कमीशन के नाम से जाना जाता था, National Commission for SCs and STs। लेकिन eighty ninth Constitutional Amendment Act of 2003, इसके तहत क्या हुआ कि National Commission for SC and National Commission और ऑफ एसटीज, इन दोनों को अलग बना दिया गया, अलग अलग बॉडी इनको बना दिया गया। तो यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के तहत इन दोनों को एक अलग अलग बॉडी बनाया गया, तो याद रखना eighty ninth constitutional amendment act. और आपको ये भी जानना चाहिए कि National Commission for Scheduled Caste ये तो आता है आर्टिकल 338 में, और जो National Commission for Scheduled Tribes ये आता है आर्टिकल 338 ए में। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो ये नेशनल कमीशन फॉर एससीज है ये अस्तित्व में कब आई? 2004 में। और इसमें एक चेयरपर्सन होता है, एक वाइस चेयरपर्सन होता है और थ्री अदर मेंबर्स इसमें शामिल होते हैं। साथ ही इनको प्रेसिडेंट द्वारा अपॉइंट किया जाता है और इनकी जो भी सर्विस रहेगी, जो भी कार्यकाल रहेगा, ये भी प्रेसिडेंट द्वारा जो है डिटरमाइंड किया जाता है। किस राज्य ने एक साप्ताहिक टीवी कार्यक्रम जल है ता कल है लॉन्च किया? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, पंजाब। तो पंजाब ने जो है ये वीकली टीवी प्रोग्राम जल है ता कल है, इसको जल जीवन मिशन के तहत इसको संचालित करने का निर्णय लिया है। क्यों किया है? ताकि लोगों को हर घर नल हर घर जल कैंपेन से जो है रूबरू कराया जा सके, उनको एजुकेट किया जा सके, सेंसिटाइज किया जा सके। पंजाब के सीएम है कैप्टन अमरिंदर सिंह, गवर्नर है वीपी बदनौर, कैपिटल है चंडीगढ़।
अगर हम पंजाब से जुड़े Current Affairs को फटाफट रिवाइज करें तो आप पाएंगे कि पंजाब कैबिनेट ने हाल ही में मिशन लाल लकीर, इसको सभी गांवों में, पंजाब के सभी गांवों में लागू कर दिया गया है, इसको अप्रूव कर दिया है। ये हमने डिटेल में अपने प्रीवियस करंट अफेयर सेशन में पढ़ा था। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि पंजाब गवर्नमेंट ने आई रखवाली ऐप, इसको भी लॉन्च किया है। साथ ही पंजाब सीएम ने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन को भी लॉन्च किया। साथ ही पंजाब सीएम ने PR insight mobile app and web portal platform को लॉन्च किया। साथ ही पंजाब सीएम ने डीजी नेस्ट नाम की एक मोबाइल ऐप, इसको भी लॉन्च किया है। निम्नलिखित में से किसे अमेरिकी राज्य विभाग ने अंतर्राष्ट्रीय एंटी करप्शन चैंपियंस पुरस्कार के 12 विजेताओं में से एक के रूप में घोषित किया है? क्वेश्चन का मतलब ये है कि यूनाइटेड स्टेट्स का जो स्टेट डिपार्टमेंट है इसने 12 लोगों को international anti corruption champions award के लिए चुना है। तो इनमें से एक कौन है जो भारतीय हैं जिनको चुना गया है? तो आंसर होगा ऑप्शन सी, अंजलि भारद्वाज। तो अंजलि भारद्वाज जो हैं ये सतर्क नागरिक संगठन इसकी संस्थापक हैं और जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि इन्होंने जो है एंटी करप्शन मूवमेंट और सिस्टम में ट्रांसपेरेंसी के लिए काफ़ी कार्य किया है। तो इसी को इसी को पहचान दिलाने के लिए इनको इस अवार्ड से सम्मानित किया गया है। साथ ही आपको बता दें ये अवार्ड जो है यूएस स्टेट डिपार्टमेंट के द्वारा पहली बार दिया जा रहा है, international anti corruption champions award. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए। निम्नलिखित में से कौन कोवैक्स कार्यक्रम के तहत कोरोना वायरस वैक्सीन का शिपमेंट प्राप्त करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहाँ से हम दो तीन पॉइंट जरूर जानेंगे। एक तो ये कोवैक्स क्या है, गावी क्या है, ठीक है, तो इसलिए आप इसको पूरा सुनना। तो इसमें करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, घाना। तो घाना जो है ये पहली कंट्री बन गई है जिसको कि कोरोना वायरस वैक्सीन प्राप्त मिलेगी, किसके द्वारा? कोवैक्स प्रोग्राम के द्वारा। देखिए पहले तो ये जान लीजिए कि कौन सी वैक्सीन मिलेगी, तो इसकी जो है छः लाख डोजेज मिलेंगी ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका वैक्सीन। ये इन्होंने कौन सी वैक्सीन बनाई है जो भारत में किस नाम से जानी जाती है? कोविशील्ड नाम के नाम से ये जानी जाती है। तो ये वैक्सीन जो है यहाँ पर भेजी जाएगी। साथ ही आपको बता दें कि जो ये कोविशील्ड वैक्सीन है इसको सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो कि पुणे में लोकेटेड है यहाँ पर मैन्युफैक्चर किया गया है। और जो ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है ये वर्ल्ड का लार्जेस्ट वैक्सीन मैन्युफैक्चरर है। साथ ही आपको जानते हैं आप कि कोवैक्स प्रोग्राम क्या है। तो कोवैक्स प्रोग्राम फ्रेंड्स जो गावी वैक्सीन अलायंस है ये, और वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, और सी ई पी आई है, यूनिसेफ है, तो इन सभी की पार्टनरशिप से बना हुआ एक फोरम है। तो पहले तो ये जान लीजिए कि गावी क्या है। तो जो ये गावी है ये एक जो है public private global health partnership है, यानी इसमें पब्लिक सेक्टर से और प्राइवेट सेक्टर से जो है लोग जुड़े हुए हैं, एंटिटीज जुड़ी हुई हैं। तो इनका मकसद ये है कि जो पुअर कंट्रीज़ हैं उनको इम्यूनाइज किया जा सके, उनको जो है वैक्सीन प्रोवाइड कराई जा सके। और इसका हेडक्वार्टर्स ये स्विट्ज़रलैंड के जिनेवा में है।
बात करते हैं कोवैक्स प्रोग्राम की। तो फ्रेंड्स, जो कोवैक्स प्रोग्राम है इसका मकसद ये है कि 2021 के अंत तक 2 बिलियन डोजेज जो हैं ये लोगों को दे दी जाएं, ठीक है। और किनको, खासकर किनको, जो कि middle and lower income nations हैं, क्योंकि जो middle and lower income nations हैं ये कोविड वैक्सीन या फिर जो भी महंगी वैक्सीन्स आती हैं इनके लिए, इनके लिए पे नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए इनका मकसद ये है कि अगर किसी देश में मान लीजिए कि 100 लोग हैं तो इनका मकसद ये है कि कम से कम 20 लोगों को तो हम प्रोवाइड करा दें वैक्सीन, और वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट, ठीक है। तो जो वैक्सीन होगी, जो मैन्युफैक्चरर है उससे ये कोवैक्स प्रोग्राम से जो भी जुड़े हुए हैं ये लोग वैक्सीन बाय करेंगे और जो भी middle and lower income countries हैं उनको फ्री में प्रोवाइड करेंगे। I hope आपको ये सभी कुछ समझ में आ गया होगा। और घाना की कैपिटल है अक्रा और करेंसी है घानानियन शेडी। कौन सा राज्य अगले साल से अलग कृषि बजट पेश करेगा? ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, राजस्थान। तो राजस्थान के जो सीएम है अशोक गहलोत, इन्होंने हाल ही में अपना जो है बजट पेश किया है अपने राज्य का। तो इसमें इन्होंने अनाउंस किया है कि अगले साल से हम सेपरेट एग्रीकल्चर बजट को पेश करेंगे। अच्छा, इन्होंने एक काफ़ी अच्छी लाइन यहाँ पर अपने बजट सेशन में बताई है। ये लाइन फ्रेंड्स, इस तरह की लाइनें जो हैं पूछ ली जाती हैं। जो लोग आप में से कई सालों से पेपर दे रहे हैं या फिर 2-3 सालों का उनका एक्सपीरियंस है कोई अच्छा पेपर, मतलब बैंक के अलावा, अच्छा तो बैंक के पेपर भी होते हैं, बैंक के अलावा अगर उन्होंने कुछ इस तरह के पेपर दिए हैं तो वहाँ पर उन्होंने पढ़ा होगा कि इस तरह के कथन पूछ लिए जाते हैं कि ये किस पर्सनैलिटी द्वारा ये कथन दिया गया है या किस लीडर ने इस कथन को कहा है। तो इन्होंने बजट सेशन के दौरान कहा कि गांधी जी ने एक बार कहा था, if India wants to peacefully progress, people with money should understand that the soul of India lies inside farmers. तो ये वाला कथन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं तो वहाँ पर पूछा जा सकता है कि ये किसका कथन है, क्योंकि आपको पता है कि फार्मर से रिलेटेड भी प्रोटेस्ट चल रहा है, तो ये जो है पूछा जा सकता है। इस तरह के कथन आ जाते हैं, ठीक है। अगर ना भी पूछा जाए तो पढ़ने में तो कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, इसको आप ज़रूर याद रखिएगा। और साथ ही अगर राजस्थान वाले एस्पिरेंट्स इसको देख रहे हैं तो ये जान लें कि कि कोविड नाइन्टीन मैनेजमेंट के लिए यहाँ पर इन्होंने एक स्पेशल कोविड पैकेज भी अनाउंस किया है, जिसके तहत जो भी 33 लाख जो यहाँ पर गरीब परिवार हैं उनको 2000 रुपये दिए जाएंगे और 50,000 रुपये तक का इंटरेस्ट फ्री लोन दिया जाएगा। साथ ही मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना के तहत जो भी एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको 50 करोड़ रुपए तक प्रोवाइड कराए जाएंगे। गवर्नर हैं यहाँ के कलराज मिश्र और कैपिटल है जयपुर।
राजस्थान से जुड़े अगर Current Affairs की बात करें तो राजस्थान गवर्नमेंट ने अपने स्टेट को बेगर फ्री, ठीक है, जो भिक्षुक होते हैं उनसे बिल्कुल मुक्त करने के लिए एक कैंपेन लॉन्च किया है। साथ ही उड़ान तारा, इस ये भी राजस्थान में जो है प्रोग्राम हेल्ड किया गया। साथ ही school of public health Rajasthan में लॉन्च किया गया और यहाँ के सीएम अशोक गहलोत ने Ayushman Bharat Mahatma Gandhi health insurance scheme इसके नए फेज को लॉन्च किया है। तो याद रखना ये जो स्कीम मैंने आपको बताई ये राजस्थान से रिलेटेड है। साथ ही राजस्थान के सिरोही जिलों में एक पौधा सुपोषित बेटी के नाम योजना, इसकी भी शुरुआत की गई है। भारत के पहले डिजिटल विश्वविद्यालय का उद्घाटन किस राज्य में हुआ है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, केरल। तो ये जो है केरल के जो गवर्नर हैं आरिफ मोहम्मद खान, इनके द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है। कहाँ पर? टेक्नो सिटी मंगलापुरम में। और इस यूनिवर्सिटी का नाम क्या है? Kerala university of digital sciences innovation and technology. तो ये जो यूनिवर्सिटी है ये post graduate programmes and research पर जो है टोटली फोकस रहेगा और इसके तहत पांच स्कूल स्टार्ट किए गए हैं। ये स्कूल आप देख सकते हैं, हालांकि इतने इंपॉर्टेंट नहीं है आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के अगर हम देखें, ठीक है। और ये केरल के सीएम है पिनराई विजयन और कैपिटल है तिरुवनंतपुरम। अगर हम केरल से जुड़े Current Affairs की बात करें तो देखिए आप कि केरल के सीएम ने हाल ही में नॉलेज मिशन को लॉन्च किया है। केरला फाइनेंशियल कॉरपोरेशन, इसने जो है डेबिट कार्ड लॉन्च किया है। तो ये फ्रेंड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। क्यों है? क्योंकि ये पहला गवर्नमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है केरला में जिसने कि क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है। तो इसलिए क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। साथ ही केरल में जो है एक मातिकेट्टन सोला सोला पार्क है, तो इसके अराउंड जो भी एक किलोमीटर तक के दायरे में जितना भी एरिया है इसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने इको सेंसिटिव जोन घोषित कर दिया है। साथ ही 21 साल की आर्य राजेंद्रन ये तिरुवनंतपुरम की यंगेस्ट मेयर बन गई हैं। और के फोन इसका फर्स्ट फेज भी केरल में जो है इनोग्रेट किया गया है। के फोन का मतलब है केरला फाइबर ऑप्टिक्स नेटवर्क। साथ ही वीपी जॉय को केरल के मुख्य सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। और इंडिया की पहली सोलर पावर्ड मिनिएचर ट्रेन ये भी केरल में लॉन्च की गई है। साथ ही यूनाइटेड नेशन वीमेन ने केरल का जो जेंडर पार्क प्रोजेक्ट है इसके साथ टाई अप किया है, पार्टनरशिप की है। तीसवां एड्रियाटिक पर्ल टूर्नामेंट कहाँ आयोजित हुआ? तो फ्रेंड्स अगर आप ये जानते हैं कि जो एड्रियाटिक सी है इसके पास कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं तो आप इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं, लेकिन उसके लिए जो है ज्योग्राफी काफ़ी डीपली पढ़ने की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर ऑप्शन होगा ऑप्शन डी बुडवा, और कहाँ पर है ये? मोंटेनेग्रो में। तो फ्रेंड्स जो ये मोंटेनेग्रो है ये जो एड्रियाटिक सी है इसके कोस्ट पर लोकेटेड है, ठीक है। तो ये तो क्वेश्चन इससे ही पता चल जाता, ठीक है, लेकिन इसके लिए ज्योग्राफी जो है डीप में पढ़ी होनी चाहिए।
तो देखिए ये क्वेश्चन इसलिए लिया गया है क्योंकि ये जो है बॉक्सिंग टूर्नामेंट हुआ है, तो इसमें अरुंधति चौधरी और नाओरेम चानू इन दोनों ने यहाँ पर विमेन कैटेगरी में गोल्ड मेडल जीता है। और इस पूरे टूर्नामेंट में जो भारतीय विमेंस का जो पूरा जत्था था, ठीक है, ये जो है टॉप पर रहा है। तो ये इवेंट आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट बन जाता है। साथ ही अगर हम बात करें मॉन्टेनेग्रो की, तो इसकी कैपिटल है पॉडगोरिका और करेंसी है यूरो। ग्रेन्स ऑफ स्टारडस्ट नामक पुस्तक के लेखक कौन है या लेखिका कौन है? तो आंसर होगा ऑप्शन डी, विस्मया मोहनलाल। तो जो साउथ इंडियन एक्टर हैं मोहनलाल, उनकी ये डॉटर हैं, तो इनके द्वारा ये पुस्तक लिखी गई है। निम्नलिखित में से किसने एएसआई न्यू डिस्कवरी पुरस्कार 21 प्राप्त किया? तो चार ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, inter university centre for astronomy and astrophysics. और जो ये inter university centre for astronomy and astrophysics है, इस टीम को लीड कर, किया करते हैं डॉक्टर कनक शाह, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इनको ये अवार्ड दिया गया है for the discovery of Lyman continuum emission from a galaxy at Z equals to one point four two, ठीक है। ये थोड़ा टेक्निकल चीज़ हो गई और बस इस क्वेश्चन में यही मेन था कि किसको दिया गया है, तो ये आप नोट कर लीजिएगा। क्रेमांथोडियम इंडिकॉम के रूप में जाने वाली पौधे की एक नई प्रजाति हाल ही में किस राज्य के अल्पाइन क्षेत्र में खोजी गई है? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, अरुणाचल प्रदेश। तो ये क्वेश्चन भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और जो ये नई स्पीसीज पाई गई है ये हिमालयन सनफ्लावर फैमिली से बिलोंग करती है और अगर इसका हम आईयूसीएन स्टेटस जानें तो ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड स्पीसीज है। तो याद रखना अरुणाचल प्रदेश के अल्पाइन रीजन में ये पाई गई है। इरकली गरीबाशविली किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये बने हैं जॉर्जिया के। और इससे पहले 2013 से 2015 तक भी ये प्राइम मिनिस्टर थे। और ये क्यों बने हैं? क्योंकि हाल ही में जो यहाँ की प्राइम मिनिस्टर हैं जॉर्गी गखारिया, इन्होंने हाल ही में जो है रिज़ाइन कर दिया है। अगर हम बात करें जॉर्जिया की कैपिटल की, तो इसकी कैपिटल है तबिलिसी और करेंसी है जॉर्जियन लॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, लेवी का नया वैश्विक ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है दीपिका पादुकोण को। केंद्र सरकार और किस बैंक ने 304 मिलियन डॉलर के Assam intra state transmission system enhancement project के लिए ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो चार बैंक आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा option D, Asian infrastructure and investment bank.
और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है Washington DC in USA. New Development Bank जिसे ब्रिक्स बैंक भी कहते हैं, इसका हेडक्वार्टर है Shanghai in China. Asian Development Bank इसका हेडक्वार्टर है मांदालुयोंग या Manila in Philippines. Asian Infrastructure and Investment Bank इसका हेडक्वार्टर है बीजिंग इन चाइना। किस खिलाड़ी ने पंचकुला में राष्ट्रीय टेबल टेनिस चैंपियनशिप जीती? तो चार खिलाड़ी आपके सामने हैं और आंसर होगा ऑप्शन ए जी साथियाँ या साथिया गणाना शेखरन। अच्छा फ्रेंड्स, ये हेडिंग देखिए आप, Sathiya breaks the jinx crowned national champ. तो ये जो जिंक्स है इसका मतलब होता है ऐसा कोई दुर्भाग्य या बैड लक जो आपके काम को सफल ना होने दे रहा हो, बार बार आप एक ही जगह पर आकर रुक जा रहे हो। तो देखिए ऐसे ही जब सचिन तेंदुलकर क्रिकेट खेला करते थे, उनकी स्पोर्ट्स लाइफ में एक फेस आया था जब वे नर्वस 90 का शिकार हुआ करते थे, यानी वो 90 रन से और 99 रन के बीच में आउट हो जाया करते थे। तो एक टाइम ऐसा आया जब उन्होंने अपनी 100 कंप्लीट की, तब न्यूज़पेपर में हेडिंग क्या बनी, Sachin breaks the jinx scores 100। ठीक है, तो इसी तरह जो ये जी साथियाँ हैं, तो इससे पहले ये पुडुचेरी 2014 में और हैदराबाद 2015 में जो चैंपियनशिप हुई, यहाँ पर भी ये फाइनल में हार गए थे। तो इसलिए हेडिंग बनी है कि साथियाँ ब्रेक्स द जिंक्स, यानी इन्होंने वो अपना बैड लक को तोड़ दिया है और फाइनली ये जीत चुके हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह के जो शब्द होते हैं ये आपके इंग्लिश कॉम्प्रिहेंशन में या फिर फीलर्स जो आते हैं उसमें आपके काम आते हैं, तो आप जो है इस तरह के शब्द नोट कर लिया कीजिए। और फ्रेंड्स, क्या आप लोग इस शब्द से एक सेंटेंस बनाकर कमेंट बॉक्स में लिखेंगे? ट्राई कीजिएगा। जैसे आप कह सकते हैं कि आईबीपीएस क्लर्क मेंस दो बार देने के बाद मैंने जिंक्स ब्रेक किया और सफल हुआ, तो इस तरह के सेंटेंस आप बना सकते हैं। और ये चैंपियनशिप हुई कहाँ पर? ये हुई ताऊ देवीलाल स्टेडियम पंचकुला हरियाणा में, और इन्होंने जो है शरद कमल को हराया है। किस बैंक ने Namma Chennai smart card launch किया? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी आईसीआईसीआई बैंक। तो आईसीआईसीआई बैंक ने ग्रेटर चेन्नई कॉरपोरेशन और चेन्नई स्मार्ट सिटी लिमिटेड इनके साथ मिलकर नम्मा चेन्नई स्मार्ट कार्ड को लॉन्च किया है। तो ये एक RuPay powered co branded contactless prepaid card है, जो कि जैसे टैक्स पे करना हो, यूटिलिटी बिल्स पे करने हो, तो इस सभी का जो प्रोसेस है उसको काफ़ी आसान बनाता है। और अगर हम आईसीआईसीआई बैंक के एमडी एंड सीईओ की बात करें तो ये हैं संदीप बख्शी, हेडक्वार्टर्स हैं मुंबई में। अगर हम आईसीआईसीआई से जुड़े हाल ही के Current Affairs की बात करें तो देखिएगा आप, तो इस बैंक ने जो है इनफाइनाइट इंडिया इस तरह का एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है। साथ ही इसने नेपाल में अपना एक रिप्रेजेंटेटिव ऑफिस ओपन किया है। साथ ही इस बैंक ने एक कार्डलेस ईएमआई ऑप्शन इंट्रोड्यूस किया है। साथ ही इस बैंक ने माइन नाम से एक प्लेटफॉर्म लॉन्च किया और होम उत्सव जो कि एक वर्चुअल प्रॉपर्टी एग्जीबिशन रहा, ये इसने लॉन्च किया।
साथ ही इस बैंक ने आई स्टार्टअप 2.0 इस तरह का एक प्रोग्राम स्टार्टअप्स के लिए लॉन्च किया। साथ ही इस बैंक ने इंस्टा एफएक्स मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है। साथ ही इस बैंक ने जो है जापान के एम यू एफ जी बैंक के साथ एक, एक एम ओ यू पर साइन किए हैं। साथ ही इस बैंक ने नियो जो कि एक फिनटेक कंपनी है इसके साथ भी एक टाई अप किया है। किस लिए? प्रीपेड कार्ड जो होते हैं एम एस एम ईज़ को प्रोवाइड कराने के लिए। तो ये सभी Current Affairs हमने जो है अपने प्रीवियस सेशंस में कवर किए हुए हैं, ये आपके रिवीजन पर्पस के लिए यहाँ पर बताए गए हैं। आगे बढ़ते हैं। किस राज्य की विधानसभा में पहली बार राष्ट्रगान बजाया गया या फिर गाया गया? तो चार स्टेट्स आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी नागालैंड। तो नागालैंड में ऐसा अट्ठावन साल के बाद हुआ है जब इनकी लेजिस्लेटिव असेंबली में जो है राष्ट्रगान को या नेशनल एंथम को बजाया गया है। तो फ्रेंड्स जो यहाँ के गवर्नर हैं आर एन रवि, तो इन्होंने जब लेजिस्लेटिव असेंबली को यहाँ पर संबोधित किया तो एक बार उससे पहले बजाया गया और जब उन्होंने असेंबली को संबोधित कर दिया एक बार उसके बाद बजाया गया। तो और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि नागालैंड को राज्य का दर्जा दिया गया था एक दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को और ये सोलहवां स्टेट था भारतीय यूनियन में। नागालैंड से अगर हम संबंधित जानकारी लें तो इसके सीएम है नेफियो रियो, कैपिटल है कोहिमा। और नागालैंड में फ्रेंड्स हॉर्नबिल फेस्टिवल काफ़ी फेमस है जिसे फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स के नाम से जाना जाता है और अमूमन ये एक से दस दिसंबर के बीच जो है मनाया जाता है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि दुजुको वैली ये जो है नागालैंड और मणिपुर के बॉर्डर्स पर है। ये हाल ही में खबरों में रही थी क्योंकि यहाँ पर भयंकर आगजनी की घटना सामने आई थी। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि यहाँ पर एक शिलोई लेक है जो कि फुटप्रिंट के शेप की है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। साथ ही वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में नागालैंड में एजुकेशन सिस्टम को इम्प्रूव करने के लिए 68 मिलियन यूएस डॉलर का जो है एक प्रोजेक्ट भारत सरकार के साथ साइन किया है। किस राज्य ने महिला कमांडो फोर्स और स्मार्ट चीता पुलिस का उद्घाटन किया? तो ये किया है उत्तराखंड ने। तो उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत और इन्होंने जो है women's commando force and smart cheetah police को उत्तराखंड पुलिस डिपार्टमेंट में इंडक्ट किया है और ये भारत में फोर्थ स्टेट बन गया है जहाँ पर कि पुलिस डिपार्टमेंट में विमेन कमांडोज की स्क्वाड है। तो 22 विमेन कमांडोज को यहाँ पर ट्रेनिंग दी गई है और यहाँ की गवर्नर है बेबी रानी मौर्य और यहाँ पर दो कैपिटल्स हैं, एक तो देहरादून जो विंटर कैपिटल है और गैरसैंण जो कि समर कैपिटल है। जैस्मिन हैरिसन अटलांटिक महासागर को अकेले नाव चलाते हुए पार करने वाली सबसे कम उम्र की महिला बन गई हैं। वह किस देश से हैं? तो ये है इंग्लैंड से।
तो यॉर्कशायर इंग्लैंड की रहने वाली एक टीचर जैस्मिन हैरिसन ने अकेले नाव चलाते हुए जो है अटलांटिक ओशन को पार किया और ऐसा करने वाली ये सबसे कम उम्र की महिला बन गई है, ये 21 साल की है। तो इन्होंने कैनरी आइलैंड के ला गोमेरा यहाँ से जो है एंटिगा तक की दूरी जो कि आपकी 3000 माइल की है, इसको तय किया है। तो ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए ठीक है काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगी। और इन्होंने 70 दिन 3 घंटे और 48 मिनट इस जर्नी को पूरा करने के लिए ली है। विष्णु नारायणन नंबूदरी कौन थे? तो फ्रेंड्स ये काफ़ी फेमस पोइट रहे हैं और इनका हाल ही में निधन हो गया है। शक्ति गुप्ता को किस एम्स के पहले निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो चार एम्स आपके सामने हैं और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, एम्स जम्मू। तो और नाम याद रखिएगा डॉक्टर शक्ति कुमार गुप्ता। तो इस तरह से पूछा जा सकता है कि एम्स जम्मू के पहले एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर कौन बनाए गए हैं, तो आंसर होगा डॉक्टर शक्ति कुमार गुप्ता। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में एम्स राजकोट की फाउंडेशन स्टोन यानी इसकी आधारशिला रखी है। कोविड नाइन्टीन को रोकने के लिए किए गए उपायों के लिए उत्तर प्रदेश के किस जिले को स्कॉच गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो चार जिले आपके सामने हैं उत्तर प्रदेश के और सही आंसर होगा अयोध्या। और आपको ये भी जानना चाहिए कि जो स्कॉच अवार्ड है, ठीक है, इसके स्कॉच ग्रुप के चेयरमैन हैं समीर कोचर। और ये जो स्कॉच अवार्ड है ये 2003 से दिया जा रहा है, किस लिए? जो भी भारत को एक अच्छा देश बनाने और यहाँ की सोसाइटी को अच्छा बनाने में कंट्रीब्यूट करते हैं तो उनको ये स्कॉच अवार्ड दिया जाता है। उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ हैं, गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश की भी गवर्नर हैं, कैपिटल है लखनऊ। किस राज्य के अनंतपुर जिले को पीएम किसान राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ऑप्शंस आपके सामने है और करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, आंध्र प्रदेश। तो अनंतपुर डिस्ट्रिक्ट को जो है पीएम किसान नेशनल अवार्ड दिया गया है क्योंकि इसने जो है जो फार्मर्स के लिए सेंट्रल गवर्नमेंट स्कीम है तो इसमें जो भी बेनिफिशरीज हैं उनको वेरीफाई किया है, ठीक है। 99.60% इसका जो है परसेंटेज रहा है वेरीफाई करने का। और आपको पता होगा कि स्कीम है सेंट्रल गवर्नमेंट की जिसमें कि ये सिक्स थाउजेंड पर ईयर देते हैं थ्री इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में, ठीक है, किनको? स्मॉल और मार्जिनल फार्मर जो फैमिलीज़ हैं उनको। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि आंध्र प्रदेश के सीएम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी, गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंदन और कैपिटल है अमरावती। आसाम के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने किस जिले में पूर्वी भारत के पहले कौशल विश्वविद्यालय यानी स्किल यूनिवर्सिटी की नींव रखी? तो ये रखी इन्होंने दर्रांग डिस्ट्रिक्ट में।
ठीक है, और ये 2026 तक बनकर तैयार हो जाएगी। आसाम के गवर्नर हैं जगदीश मुखी और कैपिटल है दिसपुर। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि आसाम ने, यानी आसाम के गवर्नर ने जो है आसाम को डिस्टर्ब एरिया घोषित कर दिया है। किसके तहत? अंडर अफ्सपा एक्ट के तहत। आर अश्विन 400 टेस्ट विकेट लेने वाले दूसरे सबसे तेज गेंदबाज बने हैं। यह उपलब्धि हासिल करने वाले सबसे तेज गेंदबाज कौन थे? तो ये थे फ्रेंड्स मुथैया मुरलीधरन हैं। तो ये अभी भी मतलब कि, किसने लिया था ये पूछा जा रहा है। ठीक है, तो सबसे फास्ट जो है 400 टेस्ट विकेट मुथैया मुरलीधरन ने लिए थे। इन्होंने बहत्तरवें टेस्ट में ये कारनामा किया था, जबकि आर अश्विन ने जो है ये सतहत्तरवें टेस्ट में कारनामा किया है। और ये जो है फोर्थ इंडियन प्लेयर हैं जिन्होंने 400 टेस्ट विकेट लिए हैं। इनसे पहले अनिल कुंबले और हरभजन सिंह और कपिल देव ऐसा कारनामा कर चुके हैं। बांधों और नदी घाटियों के सतत विकास पर आई कोल्ड संगोष्ठी का उद्घाटन किसने किया? तो ये किया है गजेंद्र सिंह शेखावत जी ने। और गजेंद्र सिंह शेखावत जो हैं ये मिनिस्टर फॉर जल शक्ति हैं और ये इस इवेंट में चीफ गेस्ट के रूप में आए हुए थे। आई कोल्ड का मतलब है international commission on large dams. तो ये सिंपोजियम जो है किस लिए लाई गई? ताकि यहाँ पर जो इंडियन डैम इंजीनियरिंग प्रोफेशनल्स हैं और एजेंसीज हैं ये अपना एक्सपीरियंस यहाँ पर शेयर कर सके, ताकि डैम्स में जो मटेरियल लगता है और कंस्ट्रक्शन टेक्नोलॉजीज़ क्या-क्या हो सकती हैं, तो इसी सब पर बेसिस ये सिंपोजियम रहा है। साथ ही मिनिस्ट्री ऑफ जल शक्ति ये मई 2019 में फॉर्म की गई थी, ये आपको जानना चाहिए। राहुल खुल्लर जिनका हाल ही में निधन हुआ, ये किस निकाय या फिर बॉडी के पूर्व चेयरपर्सन थे? तो ये थे ट्राई के। और ट्राई की बात करें तो ट्राई की फुल फॉर्म है telecom regulatory authority of India. और जो है अब प्रेजेंट में चीफ कौन है ट्राई के, ये भी आपको जान लेना चाहिए, तो doctor P D Vaghela. Global rating agency Moody's के अनुसार 2021-22 में भारत की विकास दर का क्या अनुमान है, यानी कितनी रहने वाली है? तो ये रहने वाली है 13.7%। अच्छा फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये 2021-22 लिखा है इसको हम कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं फिस्कल ईयर 22। ठीक है, तो फिस्कल ईयर 22 मतलब 2021-22, फिस्कल ईयर 21 मतलब 2020-21। तो इस तरह से जो है आप न्यूज़पेपर में देखते हैं तो ऐसे आप समझ सकते हैं। तो पहले इन्होंने एस्टिमेट किया था कि 10.8% रहेगी, तो अब इन्होंने कर दिया है 13.7%। किसके लिए? फिस्कल ईयर 22 के लिए। और जो हमारा करंट फिस्कल चल रहा है अभी, फिस्कल ईयर 21 जो हमारा फिस्कल अभी चल रहा है, तो इसमें इन्होंने क्या कहा है कि जो आपकी जीडीपी है ये कॉन्ट्रैक्ट करेगी सेवन प्रतिशत से, सेवन परसेंट से, और पहले इन्होंने कहा था कि 10.6% से कॉन्ट्रैक्ट करेगी। ठीक है, तो यानी कि काफ़ी पॉजिटिव इन्होंने अब अपनी रिपोर्ट दी है या अनुमान लगाया है।
साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि एचएसबीसी ने भी हाल ही में अपग्रेड किया है भारत की जो जीडीपी है उसकी फोरकास्ट को, तो 11.2% इन्होंने कहा है कि फिस्कल ईयर 2022 में इंडिया जो है ग्रो करेगा। किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश ने औपचारिक रूप से भारतीय रिजर्व बैंक की ई कुबेर भुगतान प्रणाली को शुरू किया है या रोल्ड आउट किया है? तो ये किया है जम्मू एंड कश्मीर ने। आपको ये जानना चाहिए कि ई कुबेर एक पोर्टल या प्रणाली है जिससे कोई भी सरकारी भुगतान या बिल का भुगतान किया जाता है। इस पोर्टल को आरबीआई व्यवस्थित करता है। साथ ही बैंक्स, बैंक्स का जो आरबीआई के साथ जो करंट अकाउंट होता है उसे वे कहीं से और कभी भी एक्सेस कर सकते हैं। अच्छा, जो ये ई कुबेर है ये एक कोर बैंकिंग सॉल्यूशन है। कोर बैंकिंग सॉल्यूशन का मतलब क्या होता है कि जो भी लार्ज कस्टमर सेंट्रिक सर्विसेज जो भी प्रोवाइड कराई जाती हैं कस्टमर को, तो उनको जो है एक सिंगल लोकेशन से 24/7 जो है प्रोवाइड कराया जा सकता है, तो उसको बोलते हैं कोर बैंकिंग सॉल्यूशन। अच्छा, जो ये ई कुबेर सिस्टम है ये 2012 में इम्प्लीमेंट किया गया था और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है और स्टेट गवर्नमेंट्स हैं वो भी इसका फ़ायदा लेती हैं। जैसे किसी की पेंशन, जैसे पेंशन सेंड करनी हो या फिर सैलरीज जो सेंड करनी हो, तो उसके तहत इस सिस्टम का यूज़ किया जाता है। आरबीआई से जुड़े Current Affairs की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, आपको एक बहुत अच्छी चीज़ मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ और आपको ईजिली समझ में भी आ जाएगा। और चाहे आप पीसीएस की तैयारी कर रहे हो या फिर आरबीआई ग्रेड बी की तैयारी कर रहे हो या फिर आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, ये आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है। तो हाल ही में आपने ये हेडलाइन सुनी होगी कि RBI announces second cohort under regulatory sandbox with theme of cross border payments. तो देखिए इसमें आप देखिए कि सैंडबॉक्स क्या है, इसका क्या मतलब होता है। सबसे पहले आप ये समझिए, मान लीजिए आपने कोई ऐप बनाई, वो ठीक चल रही है, लेकिन उसमें कुछ सिक्योरिटी इश्यूज आ गए हैं, कुछ बग्स आ गए हैं। अब क्या हुआ कि गवर्नमेंट रेगुलेटरी बॉडीज़ जो हैं वो आपसे कांटेक्ट करती हैं और आपको कहती हैं कि आप जो है हमारे रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो नहीं कर रहे हैं। तो अब इस सब घटना को अवॉइड किया जा सकता है अगर आप अपनी ऐप को पहले सैंडबॉक्स में रन कराएं। तो ये सैंडबॉक्स क्या होता है ये जान लेते हैं। देखिए जो रेगुलेटरी बॉडीज़ हैं भारत में, जैसे आरबीआई है जो फाइनेंशियल मार्केट को रेगुलेट करती है, सेबी है ये शेयर मार्केट को या स्टॉक मार्केट को करती है, आईआरडीएआई है ये इंश्योरेंस मार्केट को करती है, है ना। तो ये लोग क्या हैं अब अपने रेगुलेटरी सैंडबॉक्स ऑफर कर रहे हैं। तो रेगुलेटरी सैंडबॉक्स क्या होता है, ये एक इस तरह का इन्वायरमेंट होता है जो आपको प्रोवाइड कराया जाता है ताकि आप अपनी ऐप को पहले टेस्ट कर सकें, अपने प्रोडक्ट को टेस्ट कर सकें। पहले ही आप उसको मार्केट में नहीं उतारेंगे, पहले आप उसको टेस्ट करेंगे। तो वो एनवायरनमेंट, वो कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट और आइसोलेटेड एनवायरनमेंट आपको ये रेगुलेटरी बॉडीज़ जो हैं ऑफर करती हैं। मान लीजिए आपने एक ऐप लॉन्च की, फिर उसके बाद आपको यूज़र्स भी चाहिए होंगे, तो 30-40 यूज़र या जितने भी यूज़र होंगे वो आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे। तो वो क्या करेंगे, आपकी ऐप को टेस्ट करेंगे, उसमें लूप होल्स देखेंगे, क्या लूप होल्स हैं, क्या वे आपकी गवर्नमेंट के रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ फॉलो कर रही है आपकी ऐप, ये देखेंगे।
एक बार जब वो बिल्कुल फाइनल हो जाए तब आप उसको मार्केट में लॉन्च कर सकते हैं। इस चार्ट से देखेंगे, मान लीजिए आपका ये कोई प्रोडक्ट है, आप उसको टेस्ट करना चाहते हैं, उसके बाद आपने इसको सैंड बॉक्स में भेज दिया। सैंड बॉक्स मतलब जो वो एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट आपको प्रोवाइड कराया गया है, बिल्कुल आइसोलेटेड एनवायरनमेंट है, वो आपको प्रोवाइड कराया गया है जहाँ पर आपको उसको टेस्ट करना है। उसके बाद आपने उसको टेस्ट किया और देखा कि क्या ये सही से वर्क कर रहा है, क्या ये जो कंट्री है उसके रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो कर रहा है। अगर नहीं कर रहा है तो आप क्या करेंगे, उसको फिर से मॉडिफाई करेंगे, ठीक है, कुछ उसमें चेंजेस लाएंगे, फिर से उसको उस सैंड बॉक्स में भेजेंगे। मतलब उस रेगुलेटेड, उस कंट्रोल्ड और आइसोलेटेड एनवायरनमेंट में आप अपने प्रोडक्ट को भेजेंगे, वहाँ पर फिर से टेस्टिंग होगी। अब आपका जो है बिल्कुल सही आया है, वो प्रोडक्ट बिल्कुल सही है और उसमें कोई भी सिक्योरिटी इश्यूज नहीं हो सकते, ठीक है, यूज़र को कोई भी कंप्लेन नहीं आएगी अगर आप उसको मार्केट में उतार दें। तो अब आपका प्रोडक्ट जो है लॉन्च होने के लिए तैयार है। तो इसको बोलते हैं रेगुलेटरी सैंडबॉक्स। तो उसमें अब तक आरबीआई ने जो है तीन थीम लॉन्च किए हैं। तो पहला थीम है इसमें जो लॉन्च किया गया था, ये था रिटेल पेमेंट्स, यानी रिटेल पेमेंट से जुड़े जो भी कोई अपना प्रोडक्ट लॉन्च करना चाहता है तो वो अपने रेगुलेटरी सैंडबॉक्स में यहाँ पर टेस्ट कर सकता है। फिर दूसरा थीम आरबीआई ने लॉन्च किया क्रॉस बॉर्डर पेमेंट्स, अगर इससे जुड़ा कोई प्रोडक्ट है तो वो आप यहाँ पर टेस्ट कर सकते हैं। और तीसरा थीम है एमएसएमई लेंडिंग, तो इससे जुड़ा अगर कोई प्रोडक्ट है तो आप उसको रेगुलेटरी सैंडबॉक्स में टेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा, और अगर आपको ये अच्छा लगा तो आप लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही आरबीआई किस लिए न्यूज़ में रहा, क्योंकि रिजर्व बैंक इनोवेशन हब, तो इसके पहले चेयरपर्सन बनाए गए हैं क्रिस गोपाल कृष्णन। साथ ही आरबीआई ने डिजिटल पेमेंट्स इंडेक्स इसको भी लॉन्च किया है। ई कॉमर्स कंपनी फ्लिपकार्ट ने अपने उपभोक्ताओं के लिए समूह बीमा पॉलिसी, जिसका नाम ग्रुप सेफगार्ड बीमा है, इसकी पेशकश करने के लिए किसके साथ भागीदारी की है? इस क्वेश्चन को इंग्लिश में भी देख लेते हैं, ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। E commerce company Flipkart has partnered with which of the following to offer group safeguard insurance. ठीक है, तो ग्रुप सेफगार्ड इंश्योरेंस अपने कस्टमर्स को ऑफर करने के लिए किस बीमा कंपनी के साथ, किस जनरल इंश्योरेंस कंपनी के साथ भागीदारी की है? तो ये की है आईसीआईसीआई लॉम्बार्ड जनरल इंश्योरेंस के साथ। तो आपको इसमें ये जानना चाहिए। सेकंड पॉइंट आप देखिए, with daily cash benefits starting from rupees five hundred Hospicash benefit. ठीक है, अब ये हॉस्पिकैश क्या होता है फ्रेंड्स, ये आपको जान लेना चाहिए। हॉस्पिकैश का मतलब होता है, मान लीजिए कोई एक्स पर्सन है, वो हॉस्पिटलाइज्ड हो गया है, उसको कोई बीमारी ही थी तो वो हॉस्पिटल में एडमिट हो गया है। अब 30 से 45 दिन तक जो बीमा कंपनी है वो आपको डेली कुछ ना कुछ कैश रिवार्ड आपको देती रहेगी, एक हज़ार रुपये या फिर दो हज़ार रुपये। ठीक है, वो भी वो जो आपने प्लान, जो आपने प्लान लिया होगा तो वहाँ पर वो सब फिक्स हो जाता है। ठीक है, ये फिक्स कैश अवार्ड होता है आपको जो दिया जाता है। और मान लीजिए अगर वो पर्सन आईसीयू में चला गया तो जो भी कैश अवार्ड है वो डबल हो जाता है। मान लीजिए आपको तीस दिन तक आप एडमिट हैं तो आपको डेली बीमा कंपनी हज़ार रुपये आपको प्रोवाइड कराई रही हैं ताकि डेली का एक्सपेंस आपका निकल सके। आईसीयू में एडमिट हो गया तो डेली आपको दो हज़ार रुपये भी प्रोवाइड करा सकते हैं, ठीक है। तो इसको बोलते हैं हॉस्पिकैश। तो इसी के लिए जो है फ्लिपकार्ट ने ये ग्रुप सेफगार्ड इंश्योरेंस, ठीक है, इसको ऑफर किया है आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के साथ मिलकर। और आईसीआईसीआई लोम्बार्ड के सीईओ हैं भार्गव दासगुप्ता और हेडक्वार्टर्स हैं मुंबई में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने doctor Shyama Prasad Mukherjee institute of medical sciences and research का उद्घाटन किस आईआईटी में किया? तो ये किया इन्होंने आईआईटी खड़गपुर में। आईआईटी खड़गपुर कहाँ है? वेस्ट बंगाल में है। साथ ही आपको डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी भी ले लेनी चाहिए कि ये जो हैं जो पूर्व प्रधानमंत्री रह चुके हैं जवाहरलाल जवाहरलाल नेहरू, इनकी कैबिनेट में ये इंडस्ट्री एंड सप्लाई मिनिस्टर थे और नेहरू लियाकत पैक्ट के ये अगेंस्ट में थे, इसी वजह से इन्होंने कैबिनेट से रिज़ाइन कर दिया था। इसके बाद इन्होंने भारतीय जनसंघ की स्थापना की और भारतीय जनसंघ के बाद बना भारतीय जनता पार्टी। तो भारतीय जनता पार्टी को के फाउंडर के रूप में आप इन्हें कह सकते हैं डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी को। साथ ही 12 जनवरी 2020 को कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट, इसका नाम बदलकर डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी पोर्ट कर दिया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। साथ ही जम्मू एंड कश्मीर में जो चेनानी नाशरी टनल है, इसका नाम भी अब श्यामा टनल है या डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल। किसे राजस्व विभाग का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, यानी जो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू है इसका एडिशनल चार्ज किसे दिया गया है? बेसिकली यहाँ पर सचिव की बात हो रही है, तो यहाँ पर मैं सेक्रेटरी ऐड करना भूल गया, तो आप याद रखना कि सेक्रेटरी के बारे में पूछा गया है कि डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के सेक्रेटरी का अतिरिक्त प्रभार किसे दिया गया है, तो ये दिया गया है तरुण बजाज को। और वैसे तरुण बजाज के पास कौन सा विभाग है? ये डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर्स में सेक्रेटरी हैं और अब इनको डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू का सेक्रेटरी बनाया गया है। क्यों बनाया गया है? क्योंकि जो डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू के सेक्रेटरी हैं डॉक्टर अजय भूषण पांडे, ये अब रिटायर हो चुके हैं और इनको एक्सटेंशन भी नहीं दिया गया है। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत पांच डिपार्टमेंट्स आते हैं: department of economic affairs, department of expenditure, department of revenue, department of investment and public asset management और department of financial services. Attukal Pongala त्योहार किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है केरल में। साथ ही आपको ये जानना चाहिए कि जो केरल की कैपिटल है तिरुवनंतपुरम, तो यहाँ पर एक टेम्पल है अटुकल भागवती टेम्पल। तो यहाँ पर ये फेस्टिवल मनाया जाता है अटुकल पोंगाला और ये दस दिन का एक रिलीजियस फेस्टिवल है और ये इतना अच्छा फेस्टिवल है कि इसे गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड में भी शामिल किया गया है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर महिलाओं की लार्जेस्ट गैदरिंग देखने को मिलती है।
मेराज अहमद खान, अंगद वीर सिंह बाजवा और गुरजोत खंगूरा किस खेल से संबंधित हैं? तो ये संबंधित हैं शूटिंग से। तो हाल ही में इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन ने जो है एक शॉटगन वर्ल्ड कप इसको आयोजित किया है इजिप्ट की कैपिटल कायरो में। और यहाँ पर जो ये तीनों आपको बताए हैं, मेराज अहमद खान, अंगद जी और गुरजोत खांगुरा, तो इन्होंने यहाँ पर स्कीट टीम इवेंट में ब्रॉन्ज मेडल जीता है। अब ये स्कीट शूटिंग क्या होती है? तो ये होती है स्कीट शूटिंग, यानी एक ऑब्जेक्ट ऊपर फेंका जाता है और उसको शूट करना होता है, तो उसको बोलते हैं स्कीट शूटिंग। संयुक्त राष्ट्रीय पर्यावरण कार्यक्रम यानी यूएनईपी, इंग्लिश में बोलें तो यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम के न्यूयॉर्क कार्यालय में सहायक महासचिव और प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? यानी असिस्टेंट सेक्रेटरी जनरल और हेड के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किया गया है लीगिया नोरोन्हा को। ठीक है, और साथ ही आपको भी जानना चाहिए कि जो यूएनईपी है इसका हेडक्वार्टर्स केन्या के नैरोबी में है और इसके हेड हैं इंजर एंडरसन और 5 जून 1972 को यूएनईपी की स्थापना की गई थी। नए डिजिटल मीडिया आचार संहिता के अनुसार भारत में सोशल मीडिया कंपनियों को सरकार या अदालत के आदेशों के मुताबिक कितने घंटे के भीतर विवादास्पद कंटेंट को हटाना होगा? तो ये हटाना होगा इन्हें 36 घंटे के अंदर अंदर। तो आपको मालूम होगा कि हाल ही में रविशंकर प्रसाद जी ने जो है डिजिटल मीडिया एथिक्स कोड इनको लॉन्च किया है, जिसमें कि जो भी ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं इनको रेगुलेट किया जा रहा है। ठीक है, या फिर जैसे जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं इनको भी। आपको ये जानना चाहिए कि भारत में सबसे ज़्यादा यूज़र जो हैं व्हाट्सएप के हैं, 53 करोड़ रुपीज़, सॉरी रुपीज़ नहीं, 53 करोड़ यूज़र जो हैं व्हाट्सएप के हैं। उसके बाद फिर यूट्यूब के हैं 44.8 करोड़, फिर आपके फेसबुक के हैं, उसके बाद इंस्टाग्राम और फिर हैं ट्विटर के। ठीक है, तो अब जो ये ओटीटी प्लेटफॉर्म्स हैं ओवर द टॉप जो ये प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे नेटफ्लिक्स हो गया, अमेज़ॉन प्राइम हो गया, तो ये जब भी अपना कोई कंटेंट लॉन्च करेंगे तो उससे पहले इन्हें बताना होगा कि क्या ये यूनिवर्सल है, क्या ये 7 साल के ऊपर के लिए है, क्या ये 13 प्लस से ऊपर वाले के लिए है या 16 प्लस ऊपर के लिए है या फिर एडल्ट्स के लिए है। तो इस तरह की गाइडलाइन भी इनको देनी होगी। साथ ही इन्हें चीफ कंप्लायंस ऑफिसर ये भी नियुक्त करना होगा जो कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के साथ कॉन्टैक्ट में रहेगा 24 घंटे। साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि जो कि क्वेश्चन में बताया गया है कि अगर ऐसा कोई, कोई ऑफेंसिव कंटेंट इनको लगता है तो 36 घंटे के अंदर हटाना होगा, और अगर कोई सेक्सुअली ऑफेंसिव कंटेंट है, ठीक है, उसको इन्हें 24 घंटे के अंदर अंदर हटाना होगा। तो ये सभी आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट है। साथ ही significant, significant social media intermediary इसको डिफाइन करने के लिए 50 लाख यूजर्स का थ्रेशोल्ड गवर्नमेंट ने सेट किया है।
भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण, इंग्लिश में बोलें तो inland waterways authority of India ने अंतर्देशीय जलमार्ग के माध्यम से रसोई गैस के परिवहन के लिए M O L Asia Oceania limited के साथ समझौता किया है। आपको बताना है कि जो ये inland waterways authority of India है इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो इसका मुख्यालय है नोएडा में। और साथ ही आपको ये भी जानना चाहिए कि minister of minister for ports, shipping and waterways ये कार्यभार है मनसुख मांडविया के पास। और अगर हम बात करें inland waterways authority of India की तो 27 अक्टूबर 1986 को इसकी स्थापना की गई थी और इसका हेड ऑफिस नोएडा में है और इसके चेयरमैन हैं डॉक्टर अमिता प्रसाद। किस देश ने पारंपरिक लैंटर्न पर्व मनाया? तो ये मनाया है चाइना ने। आपको ये जानना चाहिए कि चाइना ने जो है, चाइना जो है हाल ही में अपने लूनर न्यू ईयर में एंटर किया है, जिसे कि ईयर ऑफ द ऑक्स भी बोलते हैं, और 12 फरवरी को जो है ये अपने लूनर ईयर में एंटर किया है। तो इसके तो 12 फरवरी के 12 फरवरी से अगर हम गिने 15वां दिन यानी 26 फरवरी को जो है ये फेस्टिवल मनाया जाता है, लैंटर्न फेस्टिवल इसको बोलते हैं। तो 15वें दिन ये मनाया जाता है। आईबीएम रिपोर्ट के अनुसार 2020 में एशिया प्रशांत क्षेत्र में साइबर अपराधियों द्वारा सबसे अधिक अटैक किए जाने वाला देश कौन सा था? तो ये था जापान। तो ये क्वेश्चन इसलिए लिया गया है क्योंकि रिपोर्ट के अनुसार भारत जो है ये दूसरा बिगेस्ट टारगेट रहा है साइबर क्रिमिनल्स का। अच्छा, अगर हम इसमें और जानकारी लें तो कौन सी इंडस्ट्री को सबसे ज़्यादा टारगेट किया गया है? तो फाइनेंस एंड इंश्योरेंस इंडस्ट्री को सबसे ज़्यादा टारगेट किया गया है। और अटैक टाइप कौन सा सबसे ज़्यादा अटैक टाइप रहा? तो यह ये रहा है रैंसमवेयर। रैंसमवेयर का मतलब होता है कि जो हैकर्स हैं या जो साइबर क्रिमिनल्स हैं ये आपके डेटा को इस, ली, चुरा लेते हैं, ठीक है, और फिर उसके बाद आपसे फिरौती मांगते हैं कि या तो आप पैसे दीजिए वरना हम इसको लीक कर देंगे, ठीक है, तो उसको बोलते हैं रैंसमवेयर। तो इस तरह का जो अटैक है ये सबसे ज़्यादा प्रचलित रहा है। सरस आजीविका मेला 2021 का आयोजन किस मंत्रालय ने किया? तो ये किया है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने। और आपको ये भी जानना चाहिए कि जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है इसके जो यूनियन मिनिस्टर हैं ये हैं नरेंद्र सिंह तोमर। और ये कहाँ पर हुआ है? ये नोएडा हाट, यहाँ पर इसको ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। तो इसमें जो भी रूरल सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं और क्राफ्ट्समैन हैं तो ये अपना प्रोडक्ट्स यहाँ पर जो है शोकेस करते हैं। सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्री यानी micro small and medium enterprises minister Nitin Gadkari ने 18 राज्यों में फैले 50 कारीगर आधारित स्फूर्ति समूह का उद्घाटन किया है। तो स्फूर्ति में आर का मतलब क्या है? तो आर का मतलब है रीजनरेशन।
और अगर हम पूरी इसकी फुल फॉर्म देखें स्फूर्ति की, तो इसका मतलब होता है scheme of fund for regeneration of traditional industries. तो जो नितिन गडकरी है, इन्होंने क्या किया है कि 18 स्टेट्स में 50 आर्टिसन बेस्ड स्फूर्ति क्लस्टर्स इनको लॉन्च किया है। कितनी लागत से? पिचासी करोड़ रुपए की लागत से। क्लस्टर का मतलब होता है कोई ग्रुप समूह, यानी कि एक ही मकसद वाले जो लोग होते हैं उनका एक समूह, उसको बोलते हैं क्लस्टर्स। तो इनमें क्या क्या हैंडीक्राफ्ट, अगर कोई अपना हैंडीक्राफ्ट प्रोडक्ट अपना बना रहा है, हैंडलूम्स इंडस्ट्री है, खादी इंडस्ट्री है, मुस्लिम इंडस्ट्री है, तो इस तरह के लोगों को जो है फाइनेंशियल हेल्प की जाती है, उनको टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कराई जाती है। तो इस तरह के क्लस्टर बनाए गए हैं, ठीक है। तो ये आपको जानना चाहिए। साथ ही फ्रेंड्स, अगर आप हमारे जो भी Current Affairs हैं इनकी पीडीएफ चाहते हैं, अगर आप वीकली पीडीएफ चाहते हैं तो आप केवल दस रुपये पे करके वीकली पीडीएफ ले सकते हैं। अगर आप मंथली पीडीएफ चाहते हैं तो तीस रुपये पे करके आप ले सकते हैं। और अगर आप बार बार ये पेमेंट नहीं करना चाहते हैं तो आप हमारा मंथली प्लान ले सकते हैं जो कि टू फोर्टी नाइन रुपीज़ का है। इसमें आपको एक साल तक जो है जो मंथली और वीकली दोनों ही पीडीएफ आपको प्रोवाइड कराई जाएंगी। जो एक्सप्लेनेशन हमारी इस वीडियो में रहता है वही एक्सप्लेनेशन उसमें भी शामिल रहेगा। और जो भी हमारी स्टैटिक जीके आएंगी, जो पाँच चार पार्ट ऑलरेडी अपलोडेड हैं, इसके बाद भी अभी कम से कम बीस पार्ट आने हैं, तो उसकी पीडीएफ भी आपको मिलेगी। जो भी हम टॉपिक कवर करेंगे वो सब पीडीएफ आपको मिलती रहेगी एक साल तक, और इसके लिए आपको केवल टू फोर्टी नाइन रुपीज़ पे करने हैं। और फ्रेंड्स, यहाँ पर हमारे Current Affairs की playlist दी गई है, इसको जरूर देखें और अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप एंड Telegram पर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you guys.